हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम लोग Current Electricity का लेक्चर नंबर 9 स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो, जो कि बच्चों ये है Combination of Resistors का पार्ट थर्ड। तो पार्ट 1 में हम लोगों ने पढ़ा था series and parallel combination of resistors. फिर पार्ट 2 जो कि लेक्चर नंबर 8 था उसमें हम लोगों ने 4 types of combination of resistors के सवाल सॉल्व किए थे। तो आज पार्ट थर्ड का शुरुआत कर रहे हैं टाइप नंबर 5 से। और आज क्या पढ़ेंगे, सबसे पहले टाइप 5 में कि एक सर्किट के अंदर बहुत सारे मान लो रजिस्टर्स है और बहुत सारे बैटरीज हैं, एकदम कॉम्प्लेक्स है और हमें कुछ भी ना समझ में आ रहा हो कि कौन-कौन रजिस्टर सीरीज में है और कौन-कौन पैरेलल में कनेक्टेड है। और वैसे में सवाल अगर पूछ दे कि इस रजिस्टर के अक्रॉस बताओ कि कितना करंट होगा, या पूछ दे कि बताओ इस पॉइंट और इस पॉइंट के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा जिसमें बहुत सारे रजिस्टर्स हो, बहुत सारे बैटरीज हो और उल्टा पुल्टा कनेक्टेड हो, तो नहीं लग रहा बहुत कॉम्प्लेक्स है, कुछ भी समझ में नहीं आता है कैसे किया जाए। तब जाकर के हम किरचॉफ सर को याद करते हैं। तो किरचॉफ सर बोलते हैं कि देखो मैं दो लॉ बताता हूँ, एक किरचॉफ्स फर्स्ट लॉ कहलाएगा, एक किरचॉफ सेकंड लॉ। बस ये दोनों लॉ को फॉलो करो, उसके बाद कितना भी कॉम्प्लेक्स सर्किट आ जाए, कुछ भी ना समझ में आए, फिर भी जो है ना सारे स्टूडेंट सही सवाल बनाएंगे। और एक ही सवाल को बनाने के तरीके भी बहुत सारे होंगे, 20 तरीका भी हो सकता है, 30 तरीका भी हो सकता है एक ही सवाल को बनाने का। और अगर 30 तरीके से सवाल स्टूडेंट बनाते हैं ना तो तीसों स्टूडेंट का आंसर सही आएगा। That is the power of जो है kirchhoffs law का। सोचो जरा, तो बहुत बेहतरीन है बच्चों। तो शुरू करते हैं टाइप नंबर 5। अच्छा, ये जो Kirchhoff law है, सेकेंड टाइम हम लोग पढ़ रहे हैं आज Kirchhoff's law for resistor. First time पढ़े थे Kirchhoff's law फॉर कैपेसिटर्स के लिए, और थर्ड टाइम पढ़ेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के अंदर Kirchhoff's law फॉर इंडक्टर्स। तो तीन तीन बार है टोटल हमारे Class 12 Physics के अंदर, ठीक है। चलिए सबसे पहले टाइप नंबर 5 क्या है भाई, Kirchhoff's law फॉर रेजिस्टर्स। तो समझ में आ गया बच्चों कि क्या है, it is used to find क्या। तो पहला देखो क्या है, the potential difference between any two point in an electric circuit, कोई भी दो पॉइंट के बीच निकाल सकते हैं। और दूसरा है कि अक्रॉस एनी रजिस्टर, किसी भी रजिस्टर के अक्रॉस करंट बोले या पोटेंशियल ड्रॉप बोले, आसानी से हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये दोनों एप्लीकेशन हो गया, ठीक। तो लिख लीजिए सबसे पहले ये। अब चलते हैं हम लोग किरचॉफ्स फर्स्ट लॉ को पहले समझते हैं कि क्या है। देखो किरचॉफ्स फर्स्ट लॉ, तो किरचॉफ्स फर्स्ट लॉ को हम लोग junction rule भी बोलते हैं या Kirchhoff's Current Law भी बोलते हैं, शॉर्ट में ये कहलाएगा KCL। और इसी तरह से सेकंड लॉ है। तो सबसे पहले फर्स्ट लॉ की बात करते हैं। देखो क्या है, ये जो वर्ड दिख रहा है बच्चों जंक्शन, जंक्शन क्या है सबसे पहले तो ये समझें। तो देखो एक चीज है कि जब जब जंक्शन बोला जाता है ना तो जंक्शन को हम लोग नोड भी कहते हैं। क्या कहते हैं, नोड।
तो जंक्शन क्या है, जैसे कि कोई रेलवे स्टेशन अगर ले लो आप ना, नई दिल्ली क्या है जंक्शन है, तो इसका मतलब क्या है कि नई दिल्ली एक पॉइंट हो गया, ठीक है, एक रेलवे स्टेशन। यहाँ पर क्या है, इस साइड से भी ट्रेन आती है, इस साइड से भी ट्रेन आती है, और कोई और डायरेक्शन में चली जाती है, कोई और डायरेक्शन में चली जाती है, यानी बहुत सारे डायरेक्शन से करंट आते हैं, <laughs> करंट नहीं ट्रेन, <laughs> और बहुत सारे डायरेक्शंस में जो है ट्रेन जाती है। तो that point, that railway station is known as क्या है, जंक्शन। बिल्कुल वैसी है। तो देखो क्या है, मान लो ये नई दिल्ली रेलवे स्टेशन है, तो यहाँ से एक ट्रेन ऐसे आ रही है, let it be I one, एक ट्रेन इधर से आ रही है, let it be I two, बस उसके बाद एक इधर चली जाती है, इधर रेलवे लाइन बना हुआ है तो इधर चली गई I three, एक इधर चली गई क्या है आई फोर। तो बहुत सारे ट्रेन आ रही है, बहुत सारे डायरेक्शंस में ट्रेन जा रही है, तो दिस इज नोन एज क्या, जंक्शन। तो आज से हम लोग फिजिक्स पढ़ रहे हैं, तो हम लोग क्या बोलेंगे, नई दिल्ली जंक्शन भी बोल सकते हैं या बोलेंगे नई दिल्ली नोड। <laughs> बोलेंगे फील भी नहीं आता है नई दिल्ली नोड बोलने में, नहीं नई दिल्ली नोड <laughs> किसी को बोलोगे कौन सा स्टेशन से टिकट है आपका, तो बोले नई दिल्ली नोड से है, हैं ये कौन सा स्टेशन है भाई, तो बोले फिजिक्स के अकॉर्डिंगली है, जंक्शन को नोड भी कहते हैं हम लोग। तो बच्चों देखो क्या है ये, इसका स्टेटमेंट क्या है, क्या कहते हैं किरचॉफ सर अपने पहले लॉ में कि इट स्टेट्स दैट, देखो क्या कि algebraic sum of all the currents, algebraic sum of, sum of क्या लिख देना यहाँ पे, ऑल द करंट्स, ठीक है, all the currents at any junction is equal to क्या होगा, जीरो। किसी भी जंक्शन पर अलजेब्रिक सम, क्योंकि अलजेब्रिक सम ऐसा इसलिए बोल रहे हैं ना क्योंकि देखो क्या है समझना, कुछ ट्रेन आ रही है कुछ ट्रेन जा रही है। अगर इसको पैसे से रिलेट करें तो यहाँ देखो क्या है, जो आ रही है ना, तो समझना मेरे पास अगर पैसा आए तो हम खुश हो जाते हैं, 5 रुपया आ गया, 3 रुपया आ गया तो हम खुश हो जाते हैं, और मेरे से अगर 3 रुपया खर्चा हो जाए, 5 रुपया खर्चा हो जाए तो हम दुख हो जाते हैं। यानी नेचर देख रहे हो क्या है बच्चों, अलग अलग है, है ना। जब आता है तो खुशी, जब जाता है तो दुखी। तो जब खुशी है तो उसको पॉजिटिव बोलिए, जब जा रहा है दुखी है तो उसको आप नेगेटिव बोलिए। तो <laughs> जैसे प्रैक्टिकल दुनिया में है वैसे यहाँ पर उन्होंने बोला कि एक साइन कन्वेंशन लगा लो कि जो करंट्स आ रहे हैं इनकमिंग पैसा उसको पॉजिटिव बोलिए, जो खर्चे हो जा रहे हैं, जो जा रहे हैं that is known as negative. तो सबसे पहले क्या है, है ना, लिख लीजिए इसको इतना दूर तक जो भी है, ठीक है, एक एक करके देखते जाते हैं सारे पॉइंट्स को। तो बोलेंगे कि एक साइन कन्वेंशन को फॉलो करते हैं, तो साइन कन्वेंशन तो याद रहेगा, पैसे से रिलेट कर लीजिएगा तुरंत याद हो जाएगा। पहला क्या है कि भाई इनकमिंग करंट जो होगा, incoming current currents are taken as कैसा, पॉजिटिव, ठीक है, और आउटगोइंग करंट जो होगा उसको हम लोग क्या ले लेंगे, negative. Outgoing currents are, are taken as क्या होगा, नेगेटिव, ठीक है। तो साइन कन्वेंशन हो गया। अब किसी भी जंक्शन पे अलजेब्रिक सम कर दो तो ये आ रहा है तो प्लस, ये आ रहा है तो प्लस, ये जा रहा है तो माइनस, ये जा रहा है तो माइनस। तो अगर हम लोग Algebraic sum of all the current करें एट एनी जंक्शन पे तो होगा क्या, बोले I one आया, आई टू आया, I three गया तो माइनस कर दो, आई फोर भी गया तो माइनस कर दो, sum of all the currents. कैसा सम? अल्जेब्रिक सम, इसीलिए कोई प्लस है कोई माइनस हो गया, ठीक है। तो यहां से अगर देखेंगे तो ये I one plus I two एक साइड आ जाएगा, देखो बच्चों ये माइनस उधर चला जाएगा, ये उधर चला जाएगा, तो I three गया उधर, आई फोर भी गया उधर। यहां से क्या हुआ ना, इस लॉ का एक और स्टेटमेंट हम लोग डेवलप कर लिए। एक और स्टेटमेंट क्या, कि जितने भी पैसे आ रहे हैं मेरे पास उसको एक तरफ लिखो और जितने पैसे मेरे से जा रहे हैं ना उसको एक तरफ लिखो, यानी सम ऑफ ऑल इनकमिंग पैसा is equal to sum of all outgoing पैसा। पैसा can neither be created nor be destroyed, it is only transfer from one आदमी टू अनदर आदमी। कोई हमको पैसा देता है, हम सामान खरीदते हैं, हम दुकान में देते हैं या ऑनलाइन ट्रांसफर कर देते हैं, तो पैसा सर्कुलेट होते जाता है, देख रहे हो। तो ये चीज़ है, तो ये बस वही हो गया। कैसे बोलेंगे इसको, तो बोलेंगे sum of all, sum of all, NCERT में यही डेफिनेशन लिखा है बच्चों, sum of all incoming currents, incoming currents is equal to क्या हो जाएगा, sum of all outgoing currents, sum of all outgoing currents. कहां पर लिख रहे हैं, at any junction, at any, at any, चलो नीचे लिख देता हूं, at any junction, at any junction. तो इधर भी sum of all outgoing currents है एट एनी जंक्शन, ये दोनों क्या होता है, इक्वल होता है, इक्वल होता है। समझ में आ गया बढ़िया से ना, लिख लीजिए इसको अच्छे से, ठीक है। अब कि भाई ये तो समझ में आ गया, जो एक और पॉइंट लिखा हुआ ये है कि it is based on conservation of charge, बिल्कुल सही है। चार्ज होता क्या है, मतलब कंजर्वेशन ऑफ चार्ज क्या होता है बच्चों, कि charge can neither be created nor be destroyed, it can only be transferred from क्या, वन ऑब्जेक्ट टू अनदर, सिर्फ ट्रांसफर होता है। जैसे पैसे की बात कर रहे थे ना, एक ऑब्जेक्ट से दूसरे ऑब्जेक्ट में ट्रांसफर हो रहा है, मतलब आदमी आदमी में। तो यहां पर देखो क्या है, क्या चार्ज कंजर्व हो रहा है क्या किसी भी जंक्शन पे, ऐसे देख ले तो, तो बोले क्या करंट होता क्या है, rate of flow of charge. क्या होता है current, rate of flow of charge, यानी कि एक सेकंड में जितना चार्ज इस पॉइंट पर आ रहा है तो इधर से भी आ रहा है, तो जितने टोटल आ रहे हैं वो इक्वल है किसके, जितने टोटल जा रहे हैं। इसका मतलब क्या हुआ, मान लो पांच कूलम ऑफ चार्ज आया एक सेकंड में, तो एक सेकंड में पांच कूलम चार्ज क्या हो गया, सेम इक्वल अमाउंट में चला भी गया। इसका मतलब कि किसी भी जंक्शन पे ऐसा नहीं हो रहा कि चार्ज क्रिएट हो रहा है या चार्ज डिस्ट्रॉय हो रहा है, जस्ट समझो कि ट्रांसफर हो रहा है, इधर से आया और उधर चला गया। तो कंजर्वेशन ऑफ क्या है, चार्ज पर यह है, क्योंकि करंट होता ही है rate of flow of charge. मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा पहला लॉ अच्छे से। चलते हैं अब हम लोग किस पर बच्चों, दूसरा लॉ पर, Kirchhoff's सेकेंड लॉ, जिसको कि हम लोग लूप रूल भी कहते हैं। अब सवाल है लूप क्या होता है, देखते हैं। इसको हम लोग Kirchhoff's Voltage Law भी बोलते हैं, जो कि केवीएल है। अच्छा, तो यहां पर एक टर्म आया है, वो आया है लूप। लूप का मतलब क्या है? क्लोज्ड सर्किट। क्या है? क्लोज्ड सर्किट समझेंगे तो कोई भी सर्किट हो, मान लो उसमें एक रजिस्टर हो, उसमें एक बैटरी हो, इस तरह से जो है ना, अगर जैसे ही वो क्लोज्ड सर्किट हो गया तो ये एक मेरे लिए क्या बन गया, एक लूप बन गया। और मान लो कि उसको हम लोग कोई ना कोई पॉइंट से डिनोट कर दिए, ये पॉइंट है ए, ये है बी, ये है सी, ये है डी, तो हम लोग लिख सकते हैं क्या पता है कि लूप हो गया। देखो कैसे, ए बी सी डी, देखिएगा जरा, लूप ए बी सी डी, तो सिर्फ डी तक नहीं लिखना है कि ए बी सी डी एक लूप हो गया, नहीं, लूप मतलब होता है क्लोज्ड सर्किट का मतलब क्या हुआ कि अगर आपने ए से स्टार्ट किया है तो ए बी सी डी घूम करके फिर आप ए तक आइए, तो फिर आप ए तक आइए, तो ये जो है ना लूप कहलाएगा। बड़ी छोटा छोटा चीज़ है, लेकिन क्या है ना, बोलता है ना कि काहे हम कुछ भी गलती करें, और कहीं भी, चाहे बोर्ड्स हो चाहे कंपटीशन, क्यों गलती करें, जो भी लिखे सही लिखे, <laughs> है ना। तो ये हो गया लूप क्लोज्ड, कि जिस पॉइंट से हम शुरू करते हैं उसी पॉइंट तक अगर आ गए तो that is known as loop, यानी कि क्लोज्ड सर्किट। अच्छा, क्या कहते हैं, देखो किरचॉफ सर अपने सेकंड लॉ में वोल्टेज के बारे में कुछ बोलते हैं। देखो ये, ये बोलते हैं कि it states that algebraic sum of all potential differences, all voltages, ठीक है, इन ए क्लोज्ड लूप या in a closed circuit is equal to zero है। क्यों भाई? तो बोलते हैं किसी भी लूप में जितने भी पोटेंशियल डिफरेंसेस होंगे, सारे पोटेंशियल डिफरेंसेस, अब पोटेंशियल डिफरेंस हो सकता है किसी दो पॉइंट में पॉजिटिव हो सकता है, कहीं नेगेटिव हो सकता है, जैसे high minus low, low minus high, है ना, करे तो हो सकता है नेगेटिव पॉजिटिव हो। तो एक लूप के अंदर ऑल द पोटेंशियल डिफरेंस का अलजेब्रिक अगर सम करते गए करते गए तो वो बोलते हैं कि summation of all the potential difference is equal to zero. तो धड़ाक से मन में सवाल चलता है कि क्यों? तो देखो क्या है बच्चों, पोटेंशियल जो डिफरेंस होता है, potential difference depends, depends upon क्या, पॉइंट्स। हमेशा पोटेंशियल डिफरेंस निकालते क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस कैसे निकालते हैं? Potential difference between point A and point B, तो V A minus V B ऐसे करके होता है। तो भाई पोटेंशियल डिफरेंस सिंस पॉइंट पे डिपेंड करता है, और क्लोज्ड लूप में, क्लोज्ड लूप का मतलब हो गया कि ए से चले और फिर से घूम करके क्या है, ए टू ए, है ना, ट्रैवल कर करके फिर से घूम करके वही आए हैं। तो सोचो बोलेंगे कि इस लूप के अंदर अगर मान लो हम ए से चले और चलते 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 घूम करके अगर फिर हम ए तक आ गए, so what is the potential difference between point A and after travelling in the circuit again coming to point A, तो भैया पोटेंशियल डिफरेंस हो क्या जाएगा? तो सोचो, मैं बोलता हूं बच्चों, पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है, between A and, and after travelling, and after travelling and after travelling in the complete loop, in the complete loop, in the complete loop and coming back to A, and coming back to A, back to A. तो इसका मतलब हो गया कि अच्छा हाँ है ना, ए से गए और फिर ए पर ही चले आए, तो पोटेंशियल डिफरेंस तो हमें पता है कि V A minus V B, तो भैया ए से चले फिर ए पर ही आए बच्चों, तो हो क्या जाएगा वी ए अब माइनस हो जाएगा वी ए, यानी कि आंसर कितना हो गया जीरो। तो समझ में आता है कि अच्छा अच्छा है ना, sum of all the potential differences in a closed loop will be equal to क्या हो जाएगा जीरो, यानी कि स्टेटमेंट ठीक ठाक है, सही है। चलो ये देखो क्या है, तो it is based on conservation of energy, it is based on conservation of क्या है, एनर्जी। जब भी वोल्टेज आता है बच्चों, वोल्टेज, तो कहीं ना कहीं एनर्जी का सिग्निफिकेंस तो है ही। कैसे, तो देखो वोल्टेज का मतलब क्या होता है, work done per unit charge, work done per unit charge. और वर्क डन फिजिक्स में होता क्या है, एनर्जी ही तो होता है। क्या है, एनर्जी ही तो होता है। यानी कि पोटेंशियल जब बोला तो कहीं ना कहीं सिग्निफिकेंस क्या चीज़ से होता है, एनर्जी से होता है। और ऐसे भी हमें समझ में आता है, है ना, प्रैक्टिकली समझ सकते हैं। मोबाइल हम अभी मान लो मेरा स्विच ऑफ है, ठीक है, अगर उसको हम चार्ज में लगाए और जीरो परसेंट से है नाइन्टी परसेंट हो जाए तो बोलेंगे वाओ एनर्जी बहुत ज़्यादा हो गया अब मोबाइल में। कैसे, अब हम गाना सुन सकते हैं, वीडियो देख सकते हैं ना, मोबाइल का ब्राइटनेस बढ़ा सकते हैं, टॉर्च लाइट जला सकते हैं, बहुत सारा चीज़ कर सकते हैं। तो उसमें स्टोर क्या हुआ भैया, एनर्जी स्टोर हो गया है। तो हम क्या बोलते हैं, पोटेंशियल, वोल्टेज ही तो बढ़ा समझिए एक तरह से। डिस्चार्ज है जीरो वोल्ट है, जैसे चार्ज करना चाल-, चालू करते हैं तो उस पर चार्ज जा रहा है, जा रहा है, पोटेंशियल बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है। पोटेंशियल बढ़ने का मतलब क्या हो गया भैया, उसमें अब एनर्जी बढ़ गया ना, क्षमता हो गया, बढ़ गया है, आप उस एनर्जी का यूटिलाइज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया, इसीलिए इट इज बेस्ड ऑन, देखो बच्चों क्या है, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, ठीक। अब हमको पता चल गया कि Kirchhoff's voltage law जब पढ़ते हैं तो हमें पोटेंशियल डिफरेंस से मतलब होता है। Kirchhoffs law फॉर रेजिस्टर्स पढ़ रहे हैं तो कोई भी एक सर्किट के अंदर बच्चों आएगा क्या है, एक तो डिफॉल्ट चीज हो गया रजिस्टर और दूसरा बैटरी हो सकता है जहां से करंट फ्लो स्टार्ट होता है <laughs> ना। तो, तो देखो क्या बोलेंगे, लिखेंगे कैसे हम लोग इसको, ये देखो जरा, मेथड टू सॉल्व, हाँ मेथड्स यूज टू सॉल्व, कैसे हम लोग सॉल्व करेंगे। तो एक रजिस्टर, एक सर्किट के अंदर बच्चों क्लोज सर्किट में दो चीज आ रहा है, रजिस्टर्स और बैटरी। तो देखो कैसे potential difference for a battery कैसे लिखेंगे और potential difference for a resistor कैसे लिखेंगे। जैसा कि कैपेसिटर में हम लोग पढ़े थे पोटेंशियल डिफरेंस बैटरी का कैसे लिखते हैं, पोटेंशियल डिफरेंस कैपेसिटर का कैसे लिखते हैं। तो बस आज थोड़ा सा यहाँ चेंजेस होगा। सबसे पहले देखो क्या है कि मेथड्स में बच्चों आप जरूर ये सब पॉइंट्स लिखना। वी कंसीडर टू डायरेक्शंस, दो डायरेक्शन हम लोग कंसीडर करते हैं, कौन कौन, एक होता है अवर डायरेक्शन, ये मैं अपनी लैंग्वेज में लिखा रहा हूं, अवर डायरेक्शन, अवर मतलब हम लोग का अपना, हम लोग जो चलेंगे, ठीक है, अवर डायरेक्शन। और दूसरा होता है करंट डायरेक्शन, करंट डायरेक्शन। Our direction मतलब हिंदी में अगर बोले तो ये हो गया समझो हमारा चलना, कि हम लोग किधर चलेंगे सर्किट के अंदर, और करंट डायरेक्शन मतलब हो गया करंट का चलना, करंट का चलना। पहले कॉन्सेप्ट बता दूंगा कि भाई कोई चीज़ साइन कन्वेंशन जैसे लिया, पॉजिटिव नेगेटिव क्यों लिया, वो सब समझ में आ जाएगा, और उसके बाद प्रैक्टिकल दुनिया से रिलेट कर देंगे जिससे कभी हम लोग भूल ही ना पाए, परमानेंट याद रहे। ठीक, देखो कोई भी सर्किट के अंदर दो डायरेक्शन लेना है, हमारे पास आज़ादी है बच्चों इसके लिए भी, और हमारे पास आज़ादी है इसके लिए भी। किरचॉफ सर ने आज़ादी दिया है। करंट के बारे में देखो क्या है, तो वो है कि indicate the direction of current in each loop, यानी जितने भी लूप अगर आपको दिख रहे हैं सवाल के अंदर ना, सबसे पहले बच्चों हमें करना क्या है, indicate the direction of current. ठीक है, मैं जैसे आप लोग को है ना थोड़ा सा दिखा रहा हूं, अभी इसको लिखिएगा मत, हाँ अभी जब हम सवाल सॉल्व करेंगे तो फिर से लिखेंगे। जैसे ये क्या है, एक छोटा सा सर्किट जो है बना हुआ है और इसी से हम लोग सीखते हैं। एक वोल्टेज है यानी एक बैटरी है कनेक्टेड और एक रजिस्टर है। देखो अगर एक क्या है क्लोज्ड सर्किट है यानी एक लूप है, तो लूप के अंदर आपको करना क्या है, सबसे पहले करंट का डायरेक्शन आप इंडिकेट कर दो। ठीक, तो देखो अगर आपको पता है ना कि positive terminal of the battery से करंट निकलता है और गोल घूम करके सर्किट में नेगेटिव पर आता है, तो अच्छी बात है, तो आप आराम से करंट बना दोगे जैसा सर्किट दिख रहा है। लेकिन अगर किन्हीं बच्चे को ये भी नहीं पता हो, खराब मत मानिएगा, ठीक है, ये किरचॉफ सर की देखो लॉ की आज़ादी बता रहा हूं बच्चों। अगर किन्हीं बच्चों को नहीं पता कि पॉजिटिव टर्मिनल से करंट निकलता है कि नेगेटिव टर्मिनल से निकलता है, ठीक है, आपको जिधर मन करता है ना लूप के अंदर आप उधर करंट मान लो, आपका भी आंसर क्या है सही आएगा। दिस इज द खासियत ऑफ kirchhoffs law. जैसे कोई बच्चे बोलेंगे कि यार हमको तो पता है देखो पॉजिटिव टर्मिनल से करंट निकलेगा, तो बोले इधर से करंट निकलेगा, ऐसे करंट फ्लो करेगा और इधर आएगा। कोई बच्चे बोलेंगे यार हमको नहीं पता कि किधर निकलेगा, हमारे हाथ से एग्जाम में ऐसे करंट बन गया, ठीक है तो बन गया तो बन गया, ऐसे करके आ रहा है। विश्वास नहीं करोगे आपका भी सही होगा और ये भी सही होगा। This is the power of Kirchhoff's law. तो सबसे पहले सर्किट जब दिखे करंट का डायरेक्शन बना दो, ये पहला स्टेप समझ में आया, ठीक। अब आते हैं करंट डायरेक्शन क्लियर है, अब आते हैं आवर डायरेक्शन यानी हमारा चलना। तो कोई भी लूप अगर है उस लूप में हम कैसे चल सकते हैं। देखो जैसे ये लूप है, ये लूप दिख रहा है, इसमें ना हमारा चलना लेना पड़ता है वो, ठीक है। तो हम कैसे चल सकते हैं, तो बोले भाई अब हम हैं तो ये किरचॉफ सर फिर से आज़ादी देते हैं। कोई बच्चे बोलेंगे कि इस लूप में कैसे चलना चाहते हो, यहां से ऐसे चल करके ऐसे आना चाहते हो यानी कि क्लॉकवाइज, या कोई बोलेगा नहीं हम ना ऐसे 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 जाना चाहते हैं इस लूप में एंटी क्लॉकवाइज। विश्वास नहीं करोगे, आपका भी रास्ता सही है और इनका भी रास्ता सही है। बोलोगे हैं सब कैसे सही हो सकता है सर, एक तो करंट आप उल्टा मान लिए तो पहले तो यही गलत लग रहा है, ऊपर से कभी बोलते हैं क्लॉकवाइज चल देंगे, कोई बोलता है एंटी क्लॉकवाइज चल देंगे, सब सही, बिल्कुल सब सही।
तो ये तो एक छोटा सा सर्किट ले रहे हैं जिसमें एक बैटरी एक रजिस्टर है। जब कॉम्प्लेक्स आ जाए जिसमें दो तीन लूप अगर बने, उसमें सोचो कोई बच्चे किधर करंट मानेंगे किधर <laughs> चलेंगे, उसका कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। एक ही सवाल को बनाने का कितना मेथड हो सकता है ना, तीस स्टूडेंट तो तीस तरीके से घुमा दीजिए और सॉल्व करना चालू करिए, ठीक है। तो एक चीज समझ में आया, तो यानी क्या हम किधर चलेंगे एक लूप में, इसकी भी आज़ादी है। तो एक लॉ नहीं बोलो, एक उसका स्टेप बोल सकते हैं कि we can traverse in any direction in a loop, either clockwise और एंटी क्लॉकवाइज। तो यहां लिख लीजिए, आइदर क्लॉकवाइज चलो, आइदर क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज। देखो बच्चों पता है ये पढ़ाना अलग चीज़ है, ठीक है, जैसे जैसे है पढ़ लिए सवाल बना लिए, ठीक है ना, लगेगा अच्छा ये एक लॉ था, है ना, अच्छा ये सब नियम था, वो ठीक है, क्वेश्चन में हमने डायग्राम बनाया, हम ऐसे चल दिए और हमने बना लिया, आंसर आ गया और आप खुश भी हो जाओगे। लेकिन जब पावर समझ में आता है ना कि यार तुम कैसे भी चल सकते हो, अच्छा हर जगह पे लगता है अच्छा ऐसा है, अच्छा करंट भी उल्टा मान लोगे तो भी सही आएगा, अच्छा, तो जब अच्छा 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 बहुत सारा जब डाउट होता है ना, सब आंसर जब सही आता है ना, तब समझ में आता कि अरे यार इसको कहते kirchhoffs law, ऐसा है क्या। <laughs> तब रियल मीनिंग पता चलता है ना। नहीं तो क्या है कि हाँ ये सवाल है, ये स्टेप्स है, हम लोग पढ़ लिए सॉल्व कर लिए, तो मज़ा नहीं आया पढ़ने में, थोड़ा फीका फीका रह गया। <laughs> अब आते हैं कि potential difference for a battery कैसे लिखा जाए, चलो देखते हैं। तो बच्चों बैटरी जब आएगा ना, ठीक है, तो हम लोग कितना डायरेक्शन पढ़ रहे हैं, दो डायरेक्शन, हमारा चलना करंट का चलना। तो फॉर ए बैटरी देखो, फॉर ए बैटरी हम लोग लेंगे क्या, तो we will take, we will take only, we will take only किसका डायरेक्शन पता है, सिर्फ अवर डायरेक्शन लेंगे, यानी करंट का डायरेक्शन लेने की कोई जरूरत नहीं है, किसके लिए, बैटरी के लिए, सिर्फ हमारा चलना लेंगे, ठीक। लेकिन जब रजिस्टर आएगा तो we will take both direction. For a resistor जब आएगा तो we will take both direction, we will take both direction. कौन कौन बोथ डायरेक्शन, एक आवर डायरेक्शन है और एक है करंट डायरेक्शन, तो ये भी लेना पड़ेगा और करंट डायरेक्शन ये भी लेना पड़ेगा। तो चीजें एकदम बहुत अच्छे से झकास तरीके से क्लियर हो, ठीक है। अच्छा, अब पता चल गया बैटरी के लिए सिर्फ हमारा चलना लेंगे, और हम देश आज़ाद है बच्चों, है ना, उन्नीस सौ सैंतालीस में ही देश आज़ाद हो गया, हम कहीं भी चल सकते हैं। मेरा मन करेगा अभी मार्केट जाके इस रोड के इस साइड चले चलिए, मेरा मन करेगा नहीं हम उधर नहीं जाएंगे, हम मेट्रो साइड जाएंगे इस साइड, बिल्कुल जाइए, कोई रोक टोक नहीं भाई, आज़ादी है। <laughs> तो जैसे ही बोले अवर डायरेक्शन, हम तो कहीं भी चल सकते हैं। तो मान लो कि एक बैटरी है ऐसा, बैटरी कैसा ऐसा, कितना वोल्ट का है, मान लो कि टेन वोल्ट का है बच्चों, ठीक है। एक बैटरी है मैं कहाँ बनाऊँ, अच्छा कोई नहीं, चलो ऐसे। कितना वोल्ट का है, टेन वोल्ट का है। अब जैसे ही हम बोले कि टेन वोल्ट का बैटरी है, हम सिर्फ हमारा चलना लेना है तो हम कैसे भी चल सकते हैं, तो बैटरी तो ऐसे ही बन गया। हम चलने का मतलब क्या हो सकता है कि हम ऐसे चले लेफ्ट साइड से राइट साइड, या फिर ऐसा भी हो सकता है हम उधर से इधर चल जाए, तो ये मेरा हमारा डायरेक्शन हो गया है ना, आवर डायरेक्शन। तो देखो क्या है, अगर हम जब ऐसे चल रहे हों, ठीक है, चलते वक्त देखो बच्चों क्या है कि ये कौन सा पोटेंशियल है, ये पॉजिटिव यानी हाई पोटेंशियल, ये कैसा है, लो पोटेंशियल। तो सोचो क्या हो, जब हम ऐसे चल रहे हैं तो हाई से हो गया लो, हाई से हो गया लो, इसका मतलब क्या हो गया, पोटेंशियल डिक्रीज कर गया है ना। पहले फिजिक्स समझ लीजिए, पोटेंशियल डिक्रीज कर गया, तो यहाँ पर हम लोग पोटेंशियल लिखेंगे कितना पता है, माइनस टेन वोल्ट, यानी नेगेटिव लेंगे, ठीक है। अच्छा बैटरी है, अब हम उधर से चल रहे हैं, तो अगर हम चलते जाएं, देखोगे कि पहले क्या रहा नेगेटिव, फिर बाद में क्या रहा पॉजिटिव, यानी लो से हो गया हाई, तो लो वोल्टेज से हाई वोल्टेज हो जाए, यानी पोटेंशियल का इंक्रीज कर गया। यानी जब ऐसा होगा तो हम लोग पोटेंशियल कैसा लिखेंगे, इंक्रीज मतलब हो गया प्लस, तो प्लस टेन वोल्ट लिखेंगे। यानी क्लियर हुआ कब नेगेटिव कब पॉजिटिव। तो पॉजिटिव से नेगेटिव जा रहे हैं तो नेगेटिव, नेगेटिव से पॉजिटिव जा रहे हैं तो पॉजिटिव, लेकिन हो गया कंफ्यूजन। <laughs> समझ तो लिए लो से हाई, हाई से लो, लेकिन कंफ्यूजन हो गया। परमानेंट दिमाग में जो है ना चीज़ें नहीं बैठती। ये मेरा एक्सपीरियंस है बच्चों, दस बारह साल का टीचिंग का, सारे बच्चे को एक साथ क्लियर नहीं हो पाता है, क्योंकि बाद में कंफ्यूजन होता है, अरे यार नेगेटिव से पॉजिटिव था तो क्या था, जो भूल गए, क्योंकि दो, दो डायरेक्शन हो गया, पॉजिटिव नेगेटिव कंफ्यूजन हो गया। तो परमानेंट बैठाने के लिए देखो बताता हूँ, हम लोग छोटा आदमी है, ठीक है, और ज़िंदगी में चलते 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 छोटा आदमी से अगर बड़ा आदमी बन गए, बहुत पैसा कमा लिए, तो बताओ ये अच्छा बात है कि बुरा बात है? अच्छा बात है ना, सब चाहिए यही चाहते हैं भाई बहुत बड़ा आदमी बने, बहुत पैसा कमाए। तो अगर चलते वक्त छोटा आदमी से बड़ा हो गया ना तो उसको पॉजिटिव ले लीजिएगा, और अगर ज़िंदगी में चलते वक्त बड़ा आदमी से छोटा आदमी हो गया, यार भारी नुकसान है, कोई नहीं चाहता है, तो ये नेगेटिव बात है, तो नेगेटिव ले लेंगे कि नेगेटिव हो गया ज़िंदगी में, ठीक है। तो देखो क्या इसको ज़िंदगी से रिलेट करते हैं। जब बैटरी आता है तो हम लोग अपना डायरेक्शन लेते हैं, यानी हम, हम किधर भी चल सकते हैं, तो हम चले इधर या हम चले इधर बैटरी में, ठीक है। अगर हम ऐसे चले तो ये पॉजिटिव टर्म में मतलब बड़ा आदमी मान लो, ठीक है, उसके बाद क्या हो गया, छोटा आदमी हो गया। तो भैया कभी भी चलते वक्त बड़ा आदमी से छोटा आदमी हो गए, माइनस, क्या हो गया, माइनस, क्योंकि पता है छोटा हो गया। लेकिन अगर उधर से ज़िंदगी में चलते वक्त छोटा आदमी से बड़ा आदमी हो गया तो अच्छी बात है, पॉजिटिव। ये आपको कभी भूलने नहीं देगा। समझ में आ गया। अब आते हैं रजिस्टर की बात करते हैं, ठीक। देखो रजिस्टर है, मान लो ऐसे आर, मान लो ऐसे क्या है आर, ये रजिस्टर, इसको लिख लीजिए जितना जो भी अभी लिखे ना ये वाला, ठीक। रजिस्टर की कहानी क्या है बच्चों, हम लोग को दोनों डायरेक्शन लेना है। तो सबसे पहला चीज क्या करते हैं, करंट डायरेक्शन बना लीजिए, आपको जिधर बनाना है, और उसके बाद हम किधर भी चल सकते हैं। तो इसमें लेट हमने करंट डायरेक्शन बना लिया ऐसे, लेट हमने करंट डायरेक्शन बना लिया ऐसे बना लिए।
ठीक है। अब हम कहीं भी चल सकते हैं, तो बोले भैया हम देखो ऐसे भी चल सकते हैं, यानी कि करंट के भी डायरेक्शन में, या हम करंट के ऑपोजिट डायरेक्शन में भी चल सकते हैं, है ना, उधर से भी। तो देखो क्या है, करंट ऑलवेज फ्लोज फ्रॉम बच्चों कैसा, हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल, ये लो पोटेंशियल होता है, ये कैसा होता है, हाई पोटेंशियल, ठीक ठाक है, हाई से लो की तरफ फ्लो करता है। तो ये भैया कैसा है, दिस इज हाई पोटेंशियल, और इस साइड कैसा है, तो दिस इज लो पोटेंशियल, ठीक। अब देखिएगा सिंस ये हाई लो है, हम जा रहे हैं ऐसे, करंट भी जा रहा है ऐसे, तो सोचो क्या हो गया, हाई से लेकर के अगर लो हो गया तो ये अच्छा बात है <laughs> नहीं है ना, लो से जिंदगी में अगर हाई हो जाए ना तो अच्छी बात है ना, पॉजिटिव बात है। तो सिंस अगर हमारे चलते वक्त ज़िंदगी में हाई से अगर लो हो गए तो ये भैया गलत बात है, तो वोल्टेज ले लेंगे बच्चों नेगेटिव, ठीक है। अच्छा, अगर हम चल रहे हो ज़िंदगी में ऐसे और लो से अगर हो गए हाई, देख रहे हो हम ऐसे आ रहे हैं तो लो से हो गए हाई, तो ये पॉजिटिव बात है, तो वोल्टेज ले लेंगे पॉजिटिव। और अक्रॉस ए रजिस्टर वोल्टेज लिखा कैसे जाता है, V equal to I R I R I R, Ohm's law के अकॉर्डिंगली, यानी V लिखेंगे कैसे, माइनस आई इंटू क्या हो जाएगा आर। तो ये तो पहले फिजिक्स है कि किधर पोटेंशियल किधर ऐसे ऐसा करके, लेकिन ज़िंदगी में बैठाने के लिए अलग चीज़ है। ये क्या हो जाएगा, प्लस आई आर हो जाएगा, वोल्टेज ड्रॉप अक्रॉस रजिस्टर, ठीक। अब दिमाग के अंदर बैठाता हूँ कि परमानेंट कैसे करेंगे। देख लो बच्चों ये क्या कि अगर जिधर करंट जा रहा हो, हाँ, अगर हम उसी डायरेक्शन में अगर जा रहे हो ना, उसी डायरेक्शन में जा रहे हो, करंट जा रहा है जा रहा है, तो हमको पता है कि करंट को जैसा ही कोई रजिस्टर मिलता है ना, वोल्टेज का ड्रॉप हो जाता है। वोल्टेज ड्रॉप क्या होता है, V equal to I R I R. हम करंट के साथ चल रहे हैं, उसको रजिस्टर मिल गया, वोल्टेज गिर गया, अब गिर गया, ड्रॉप हो गया तो भैया नेगेटिव हो गया, उठता तो पॉजिटिव होता <laughs> ठीक। तो साथे साथे चल रहे हैं ड्रॉप भैया नेगेटिव, साथे साथे चल रहे हैं तो नेगेटिव, साथे साथे चल रहे हैं तो नेगेटिव, यानी साथ साथ चलते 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 वोल्टेज नेगेटिव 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 लिखते जाएंगे। और अगर साथ ना चल रहा हो, हम चल रहे ऐसे, करंट आ रहा है उधर से, देखो जरा, हम चल रहे ऐसे, करंट आ रहा है मेरे सामने से आ रहा है, ऐसे करके टकरा गए, आ रहा है ऐसे से टकरा गए, तो जैसे टकरा गए ना तो धड़ाक से क्या कर देंगे, प्लस, क्या कर देंगे, प्लस, टकरा गए तो प्लस। ये लाइनिंग्स खाली दिमाग में रहेगा ना तो देखो कैसे लिखेंगे अभी बताता हूँ। चलिए आते हैं सवाल पे, ठीक है, सॉल्व करते हैं। जितना बात बोले हैं वहां से शुरू करते हैं। सिंपल सा एक सर्किट है, क्लोज्ड लूप है, 10 वोल्ट का ये है, 5 ओम का रेजिस्टेंस है। अभी आपसे पूछेंगे करंट कितना फ्लो करेगा, पता है एक एक है, करंट क्या होता है वी बटे आर, तो दस बटे पाँच यानी कि 2 एम्पियर, कोई दिक्कत ही नहीं है। लेकिन एक ही सवाल को मैं चार तरीके से आपको सॉल्व करके दिखा रहा हूँ बच्चों, फर्स्ट, सेकेंड और ये क्या है देखो थर्ड और फोर्थ। देखिएगा कैसे।
जब भी कोई सर्किट आए हमें करंट निकालना है फ्लोइंग इन द सर्किट, करना क्या है, सबसे पहले करंट का डायरेक्शन बना दो। तो मान लो कोई बच्चे बोले ना कि सर हमको पता है कि पॉजिटिव टर्मिनल से करंट निकलता है, तो देखो हमने ऐसे बना दिया सर्किट में, ठीक है। तो भाई पॉजिटिव टर्मिनल से करंट निकलता है तो हमने बना दिया ऐसे करके, तो ये करंट इधर हमने सर्किट में करंट बना दिया, तो ये हो गया एक डायरेक्शन। उसके बाद आता है हमारा चलना, क्या होता है सर्किट में क्या लेना बच्चों, हमारा चलना, और हम किधर भी चल सकते हैं, तो जिधर इच्छा है चल दो। कैसे कैसे चलोगे, या तो क्लॉकवाइज चल दे या तो उधर से एंटी क्लॉकवाइज चल दे, ऐसे या फिर ऐसे। सबका सही आंसर आएगा, लिखते हैं अब, ठीक है। तो केवीएल लगाते हैं Kirchhoff's voltage law in loop, जो भी है पहला आगे, ठीक है। तो देखो कैसे करना है, करंट बना हुआ है, हम चलते चलते ऐसे आ रहे हैं, तो जब बैटरी आएगा ना तो सिर्फ हमारा चलना लेते हैं, जब करंट आएगा तो दोनों का चलना। तो ऐसे जा रहे हैं, चलते वक्त हमारे चलते वक्त छोटा आदमी से बड़ा आदमी हो गया तो प्लस टेन। मैं वही लैंग्वेज बोलूँगा जिससे जो है हमेशा दिमाग में बैठेगा। छोटा आदमी से बड़ा आदमी हो गया, चलते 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 हम चल रहे हैं ऐसे, मेरे साथ साथ करंट है तो माइनस, मेरे साथ साथ है सेम डायरेक्शन में है तो माइनस, टकरा जाएंगे तो प्लस, तो सेम, तो ये हो गया minus five times I, V equal to I R I R I R I into R, ठीक है, आई इंटू आर। तो summation of all the voltages in a loop हो गया, will be equal to क्या हो गया, देखो जीरो, यानी कि टेन इक्वल टू हो गया, वो उधर चला गया फाइव आई, तो ये हो गया बच्चों आई बराबर कितना हो जाएगा फाइव टू या टेन, तो ये हो गया टू एम्पियर। यहाँ पर एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैंने बोला है ना कि सबका आंसर सही आएगा, कैसे सही आएगा, वहां पर एक नोट पॉइंट है लाल कलम से अभी लिखना बाकी है। <laughs> तो करंट टू एम्पियर आया तो बड़ा अच्छा बात है, सच में इसमें टू एम्पियर फ्लो करेगा। अच्छा यहाँ देखिए जरा, फिर अब हम लिए हैं ऐसे लिए है डायरेक्शन, तो हम चल कैसे रही है वायलेट कलर से, हम चल रहे हैं ऐसे, तो देखो क्या चलते वक्त क्या होगा, ये है बड़ा आदमी, फिर हो गया छोटा आदमी, अरे यार ये नेगेटिव बात है, बड़ा से छोटा, फिर चलते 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 हम जा रहे हैं ऐसे, हम जा रहे हैं ऐसे, करंट सामने सारा टकरा गया, टकराए तो प्लस, तो टकरा गया तो plus five times I, summation of all voltages equal to zero, तो ये क्या हो जाए टेन गया उधर, तो five I equal to ten, five two जा टेन, आई बराबर आ गया कितना टू एम्पियर। गौर करके देखो बच्चों कि ये जो करंट आया है ना, ये करंट आया कैसा, प्लस में आया है, माइनस तो है नहीं, कैसा है ये, प्लस है, कैसा है ये, एक सेकेंड एक सेकेंड, ये जो करंट आया है कैसा आया है, प्लस आया है, अच्छा ठीक, कैसा आया है, प्लस आया। लिख लिए दोनों, फर्स्ट मेथड सेकंड मेथड। अब चलते हैं थर्ड और फोर्थ पे। अभी पहले फर्स्ट मेथड में क्या था कि बच्चा को पता था कि जो है ना करंट किधर से फ्लो करता, हाई से लो के तरफ, हाई से लो के तरफ, ठीक है। मान लो कोई बच्चे अगर गलती से गलती कर देते हैं <laughs> उनको नहीं पता कि करंट किधर फ्लो करेगा, वो इधर ले लेते कि करंट भाई ऐसे फ्लो कर रहा है, ठीक है। करंट कैसे फ्लो कर रहा है, ऐसे फ्लो कर रहा है।
तो पता है कि हमें गलत डायरेक्शन है, देखो होगा क्या। और उसके बाद आता है हमारा चलना लेना, हम सर्किट में किधर भी चल सकते हैं, तो हम क्लॉकवाइज भी चल सकते हैं या हम एंटी क्लॉकवाइज भी चल सकते हैं, ठीक। अब लिखते हैं केवीएल लगा करके बच्चों, लिखें तो देखो ऐसे कैसे चल रहे हैं, इधर से चल करके ऐसे आ रहे हैं, ऐसे आ रहे हैं। तो आते वक्त क्या है, बैटरी घटाया, तो देखो है कैसे, छोटा आदमी से बड़ा आदमी हो गया तो भैया प्लस टेन, चलते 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 हम जा रहे हैं ऐसे, हम जा रहे हैं ऐसे, करंट सामने से टकराया, तो टकराया तो plus five times I equal to, दो ही चीज़ें, तो दो टर्म हुआ। यहाँ से देखो क्या है, फाइव आई ये उधर चला गया तो माइनस टेन, करंट बराबर कितना हो जाएगा, माइनस टू एम्पियर है, करंट नेगेटिव आ गया। कुछ कुछ होता है <laughs> थोड़ा देर में बताएंगे क्या होता है। देखो फिर यहाँ देखते हैं, अच्छा इसमें क्या हाल समाचार है, तो देखो हम चल रहे हैं ऐसे, हम चल रहे हैं ऐसे, तो ऐसे चलते वक्त क्या हुआ, पहले बैटरी में कौन आया, बड़ा आदमी, फिर छोटा, तो बड़ा से छोटा हो गए, नेगेटिव बात है। फिर चलते चलते देखो हम चल रहे हैं ऐसे, करंट मेरे साथ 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 तो माइनस, तो minus five times I equal to zero, तो वो उधर चला गया, तो बोले भैया minus ten equal to five times I, पाँच दूनी दस, करंट देखो यहाँ पर क्या रहा, माइनस टू एम्पियर। तो एक छोटा सा सवाल को बनाने के चार तरीके हैं। उसमें हमने देखा कि कहीं पर करंट जो है ना प्लस प्लस आंसर आता है और कहीं करंट माइनस माइनस आता है। तो यहां से हमें पता है, पता है क्या कि जब भी करंट अगर प्लस प्लस आ जाए ना, जब भी करंट प्लस में अगर आ जाए ना, तो समझना कि जो आपने माना है ना करंट का डायरेक्शन, वो सही डायरेक्शन ऑफ करंट है। एक्चुअल में सर्किट में वही डायरेक्शन में फ्लो करेगा जिधर आपने मान लिया था। जो बच्चे माने तो बोलो अच्छा सर जिसका नेगेटिव आया वो तो गलत हो गया। नहीं, जिस बच्चे का आंसर नेगेटिव आ गया करंट, इसका मतलब यह होता है कि जो आपने माना है ना direction of current, actual current जो फ्लो करेगा सर्किट के अंदर वो जस्ट ऑपोजिट डायरेक्शन होगा टू द एज्यूम्ड करंट जो आपने माना है। कितना अच्छा बात है। ये किरचॉफ बोले कि ऐसा लिख दो, ऐसा अगर लिख दोगे तो होगा क्या, बोर्ड्स में आपको फुल मार्क्स मिल जाएगा और कंपटीशन में जैसा आपने माना था करंट आपने माना हो ना, आपका नेगेटिव आंसर आ गया, तो आपको तो पता है कि आपने किधर माना है, मना माना है। ऑप्शन में देखो कैसे दिया रहता है, मान लो ये पॉइंट दे देगा ए और ये पॉइंट दे देगा मेरा बी, ठीक है। ऑप्शन में दिया रहेगा कि करंट जो है 2 ampere flows from A to B, दूसरा ऑप्शन है 2 ampere flows from B to A. Answer कौन सा सही है? तो आप तो लाल मान करके आपने ऐसे बना दिया, तो मेरा आंसर आ रहा है बी टू ए, मतलब जो है, लेकिन नेगेटिव आने का मतलब क्या हुआ, तो बोलेंगे real direction of current will be from क्या, बी से ए के तरफ नहीं, किधर, ए से बी होगा। तो हम वो वाला ऑप्शन क्या करेंगे, टिक करेंगे। समझ में आया ना बच्चों, बोर्ड्स और कॉम्पिटिशन कैसे हैंडल करेंगे, ठीक है। तो यहां पर एक नोट पॉइंट लिख लीजिए। क्या नोट पॉइंट होगा? ए बच्चों लोग हल्ला मत करो, मैं अभी क्लास ले रहा हूं। <laughs> ठीक है, देखो क्या कि।
Negative sign of current indicates that the actual direction of current is just opposite to the assumed direction of current. ठीक है, चलिए अब हम लोग देखते हैं बच्चों नेक्स्ट सवाल। हाँ, मेन मेन सवाल बनाना अब स्टार्ट करते हैं। देखो क्या है, find current flowing in the circuit. दो बैटरी हमारे पास, एक 10 वोल्ट का, एक 4 वोल्ट का, और तीन रजिस्टर कनेक्टेड है। लूप कितना है हमारे पास, एक लूप है, यानी एक क्लोज सर्किट है। कितना करंट फ्लो करेगा? अब दो चीज है, हम जैसे भी करंट माने सब सही आएगा, यानी कि हम हो सकता है कि हम ऐसे भी माने कि करंट फ्लो कर रहा हो इस तरह से, तो क्लॉकवाइज करंट हो गया। कोई बोलेगा कि सर देखो हम ऐसे मान सकते हैं करंट, ठीक है, इधर, तो वो भी सही है। लेकिन हम चाहते क्या है, अंदरूनी दिमाग में ये चल रहा है कि यार ऐसा करंट का डायरेक्शन मानो ना जिससे उसका आंसर पॉजिटिव आए, <laughs> है ना, चल रहा होगा। क्यों? पता है कि मान लो अगर नेगेटिव आ गया तो तीन चार लाइन फिर लिखना पड़ेगा, नेगेटिव साइन इंडिकेट्स दैट वाला जो है ना अभी जस्ट लिखे। तो हम नहीं चाहते कि वो नेगेटिव वाला भी लिखना पड़े, पॉजिटिव आंसर आ जाए। उसके लिए क्या करना है वो देखिए बता देता हूँ, ठीक। एक ट्रिक है जो बहुत सारा सवाल बनाने के बाद सीखोगे, पता है क्या, जैसे ये भी बैटरी ये भी बैटरी, अब एक ही लूप है तो बहुत आसान है। तो पता है क्या करना है, जो सबसे बड़ा बैटरी हो, मतलब बैटरी का जो वोल्टेज पोटेंशियल सबसे बड़ा हो, उस बैटरी से मानो कि उसके पॉजिटिव टर्मिनल से करंट क्या है सर्किट में फ्लो कर रहा है, तो आपका हमेशा आंसर क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा, ठीक है। ये देखो, तो जैसे कि ये चार वोल्ट ये दस वोल्ट है, तो हम मान लेते हैं कि जो बड़ा है ये उसके पॉजिटिव से करंट निकल रहा है, यानी कि इस डायरेक्शन में मान लीजिए, तो करंट ऐसे, करंट ऐसे, करंट ऐसे फ्लो कर रहा है सर्किट में, ठीक है। तो जैसे करंट का डायरेक्शन हमने इंडिकेट कर दिया, उसके बाद हम कहीं भी चल सकते हैं। तो चल देते हैं लेट, तो हम चल देते हैं ऐसे। तो ये कौन है भाई, ये है हम। लिखना चालू करें, केवीएल लगाते हैं। तो जैसे केवीएल लगाएंगे शुरू हो जाए बच्चों, हम चल रहे हैं ऐसे, तो ऐसे करके हमको लिखना है, ठीक है। इधर तो छोटा आदमी से बड़ा आदमी हो गए तो प्लस टेन, चलते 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 हम जा रहे इधर, करंट मेरे साथ साथ, तो माइनस फोर आई। अब देखो बड़ा बढ़िया है, करंट जिधर जा रहा है उसी डायरेक्शन में अगर हम भी चल रहे हैं तो क्या होगा, साथ साथ ही चलेंगे, तो जब भी रजिस्टर आएगा तो माइनस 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 माइनस, है ना, दोनों साथ साथ है। तो ये देखो माइनस फोर आई, फिर बड़ा आदमी से छोटा आदमी हो गया तो माइनस फोर, फिर चलते चलते सात सात, देखो सात सात तो माइनस थ्री आई, फिर हम चल रहे हैं ऐसे सात सात तो माइनस फाइव आई हो गया। सारे वोल्टेजेस का सम इक्वल टू जीरो। बच्चों देखो दस में से चार गया, ये हो जाएगा छः, और ये फोर आई, थ्री आई और फाइव आई, तो चार तीन सात पाँच कितना है, माइनस बारह आई इक्वल टू हो जाएगा जीरो। ये दस में से चार गया कितना था, छः, ठीक है। तो सिक्स इक्वल टू हो गया ट्वेल्व आई, आई बराबर हो जाएगा, आई बराबर हो जाएगा कितना, देखो सिक्स बटे ट्वेल्व यानी कि छः दूनी बारह, तो वन बटे टू एम्पियर। ये हो गया मेरा करंट।
समझ में आ गया बढ़िया से। चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं जरा। देखो, find current flowing in the circuit. अब क्या है, मेरे पास कितना लूप बन रहा है देखो जरा, एक ये देख रहे हैं, एक लूप ऐसे हो गया, ये वाला एक और लूप हो गया। हालांकि अगर क्लोज सर्किट बनाना चाहोगे तो एक और लूप आपको दिख रहा होगा, पता है बड़ा वाला, देखो जरा ये है ना बड़ा वाला। तो बहुत सारे जैसे कॉम्प्लेक्स सर्किट आते जाएगा, जितना लूप है आप जिसमें लगाना चाहते हो केवीएल ना, आप उसमें लगा करके बना सकते हो सवाल को। तो बस वैल्यूज चेक करना है कि जितना करंट हम लोग मान रहे हैं, जो भी लूप में हम केवीएल लगा रहे हैं, क्या उससे मेरा करंट का वैल्यूज निकल रहा है, तो ठीक है। अगर और हमें इक्वेशंस की जरूरत पड़ेगी और करंट का वैल्यू है तो एक बार और कोई लूप ढूंढेंगे और उसमें केवीएल लगा देंगे, ठीक है। देखिए जरा क्या तो बोलते हैं क्या लेट, अब ये एक लूप है तो हम सबसे पहले करेंगे क्या, करंट इंडिकेट करेंगे। तो मान लेते हैं बच्चों क्या है, लेट इधर से जो है ना करंट I one flow कर रहा है, ठीक। तो यहां से करंट गया I one, अब जैसे गया तो देखो ये क्या है, तीन तार मिल रहा है, तो जब भी तीन या उससे ज्यादा अगर तार कहीं मिले तो इट इज ए जंक्शन. क्या हो गया यहाँ पर, जंक्शन। तो देखो क्या है भाई, लेट I one इधर से आ रहा है तो हम मानते हैं कि मान लो कि अगर आई टू इधर फ्लो कर गया तो I three मान लेते हैं कि इधर फ्लो कर गया, या आप ऐसे भी कह सकते थे आई टू इधर तो इधर कितना जाएगा, तो बोले टोटल आ रहा था I one, उसमें से आई टू चला गया तो अब बचेगा कितना, I one minus I two, वो किधर फ्लो कर रहा है इधर, तो वो भी सही है। चलिए हम ऐसा मान लिए। अब जैसे मान लेते हैं देखो इधर आई टू आपने माना है, यानी इस साइड आई टू फ्लो कर रहा है, इसमें I three, ठीक है। तो सारे जो देखो जैसे ही एक जो लूप है ना क्लोज्ड लूप बच्चों, इस क्लोज्ड लूप में ये है जंक्शन, ये है क्या जंक्शन, समझना जरा, मैं एक ब्रांच की बात कर रहा हूं कि ब्रांच क्या होता है। ये जंक्शन से ये जंक्शन के बीच जो देख रहे हो एक तार ऐसे कनेक्टेड है, ठीक है, तो इसको हम लोग बोलते हैं कि ये एक ब्रांच है। फिर ये जंक्शन जंक्शन है, एक तार ऐसे भी गया हुआ है तो ये भी एक ब्रांच है, एक तार ऐसे गया हुआ तो ये भी एक ब्रांच है। तो हर ब्रांच में क्या होता है, एक सिंगल करंट फ्लो करेगा। जंक्शन जंक्शन, दो रेलवे स्टेशन के बीच में <laughs> एक रेलवे लाइन ऐसे जा रही है, ठीक है, वो तो ये ये तो देखो इसमें एक करंट फ्लो कर रहा है, कौन फ्लो कर रहा है यहां से यहां तक, I one. फिर इसमें देखोगे इस ब्रांच में कितना फ्लो कर रहा है, I three. फिर यहां से आई टू है ना, तो आई टू यहां से लेकर के पूरा उस ब्रांच में कितना फ्लो करेगा, आई टू फ्लो करेगा, ठीक, यहां तक। चलिए लिखते हैं, तो है चलने का है, हम किधर भी चल सकते हैं, तो लो भैया हम इधर चल दिए, तो जिधर करंट उधर ही मान लेते हैं, करंट ऐसे माने, चलो ठीक है, कोई ये नहीं है हार्ड एंड फास्ट। तो ये कौन है, हम, ये कौन है, हम, ठीक। लिखना चालू करते हैं। तो यह है लूप वन, क्या बोल देते हैं इसको, लूप वन, इसको बोल देते हैं लूप टू। तो KVL in loop one, KVL in loop one, आप खुद से लगाइए ना केवीएल इन लूप वन और केवीएल इन लूप टू, और बच्चों I one I two I three जो माने हैं उसका वैल्यू निकाल करके पहले खुद से ट्राई करिए, जरूर बनना चाहिए क्योंकि सब कुछ सीख लिए हम, है ना। और फिर मैच करिएगा मेरे आंसर से क्या सही आ रहा है कि गलत। चलो देखते हैं। तो हम जा रहे हैं ऐसे छोटा आदमी से बड़ा आदमी प्लस सिक्स, चलते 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 ऐसे आ रहे हैं, तो देखो करंट I three इसमें फ्लो कर रहा है, सेम डायरेक्शन में माइनस, तो ये हो जाएगा minus twenty eight into I three. फिर चलते चलते छोटा आदमी से बड़ा आदमी हो गया तो प्लस एट, चलते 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 हो गया सब खत्म, इक्वल टू क्या हो गया जीरो। तो ये हो गया छः और आठ कितना हो जाएगा चौदह, minus twenty eight I three equal to zero, तो चौदह equal to twenty eight I three, hence I three बराबर कितना हो जाएगा, देखो जरा I three ये हो जाएगा बच्चों कितना, तो काट दे चौदह दूना अट्ठाईस, यानी कि वन बटे टू एम्पियर हो जाएगा। फोर्टीन बटे ट्वेंटी एट, वन बटे टू एम्पियर, पॉजिटिव में ही आया, यानी कि ठीक है, जो I three का डायरेक्शन है जो हमने माना है वही एक्चुअल है। नेक्स्ट दूसरा लूप में लगाते हैं, लूप टू, तो KVL in loop two, KVL in loop two, तो लगाते हैं, हम ऐसे चल रहे हैं तो चलो कहीं से शुरू हो जाते हैं, मान लेते हैं यहाँ शुरू होते हैं, ऐसे चल रहे हैं, छोटा आदमी से बड़ा आदमी, छोटा आदमी से बड़ा आदमी हो गए तो प्लस ट्वेल्व, चलते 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 ऐसे चल रहे हैं ना, तो बड़ा से छोटा माइनस कर दो, है ना, तुरंत कैच होता है। फिर हम जा रहे हैं ऐसे, करंट आ रहा है सामने से, टकरा गए तो प्लस, टकरा गए तो प्लस, तो ये हो जाएगा भैया ट्वेंटी एट I three, ठीक है। फिर हम चलते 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 ऐसे साथ साथ तो माइनस, तो ये हो जाएगा कितना माइनस फिफ्टी फोर, क्या हो गया फिफ्टी फोर आई टू, सही है ना, minus fifty four I two equal to क्या हो गया जीरो। तो एक दो तीन चार, टोटल चार टर्म है। यहाँ देखो बच्चों, ठीक है ठीक है, बारह में से आठ गया कितना हो जाएगा चार, और प्लस ट्वेंटी एट, यहाँ देखिएगा I three का वैल्यू मेरे पास आया हुआ है कितना वन बटे टू, तो जो आया हुआ तो उसको पुट कर देते हैं। आइए हमें आई टू चाहिए तो वो उधर कर देते हैं बच्चों, तो ये हो जाएगा फिफ्टी फोर आई टू। देखो I three का वैल्यू हमको पता था तो रख दिए, आई टू का नहीं पता है तो उसको उधर कर दिए। ये कितना हो गया भाई चौदह, चौदह चार अट्ठारह equal to fifty four I two, तो आई टू हो जाएगा कितना, तो अट्ठारह बटे चौवन, तो अठारह दूनी छत्तीस, अट्ठारह तिया चौवन, यानी कि कितना आंसर आ जाएगा वन बटे थ्री एम्पियर। ये देखो क्या हुआ, आई टू भी कैसा आ गया पता है, पॉजिटिव, सिंस पॉजिटिव है यानी आई टू का जो डायरेक्शन हम माने हैं ना, तो उस ब्रांच में उसी डायरेक्शन में करंट फ्लो करेगा। तो आई टू निकल गया, I three निकल गया, how will you find I one, how will you find I one? तो के सी एल यानी कि Kirchhoff's Current Law किसी भी जंक्शन पर हम लगा सकते हैं। तो यहां पर देखो क्या है, sum of all incoming current equal to sum of all outgoing current. इस जंक्शन पे आ कौन रहा है I one, और जा कौन रहा है आई टू और I three, यानी कि हम कह सकते हैं कि I one जो होगा will be equal to I two plus I three, ठीक है। I one will be equal to क्या बोल सकते हैं, I one equal to हो जाएगा I two plus I three, ठीक है, के सी एल के अकॉर्डिंग। आई टू है कितना, वन बटे थ्री प्लस आई थ्री है वन बटे टू, तो ये हो जाएगा तीन दूनी छः, तीन दो पाँच, ठीक है, तीन दूनी छः, सॉरी मैं क्या लिख रहा हूँ, है ना, ये कितना हो जाएगा बच्चों, दो प्लस दो तीन छः, इतना जोड़ करके पहले ही लिख दे रहे हैं <laughs> है ना, कितना आ जाएगा पाँच बटे छः एम्पियर। तो हेंस I one जो है वो आ गया कितना, फाइव बटे सिक्स एम्पियर। तो देखो क्या है, ये भी पॉजिटिव यानी कि सब ठीक ठाक है, है ना, तो हो गया फाइव बटे सिक्स एम्पियर। चलते हैं नेक्स्ट सवाल पे। ये देखो क्या है, ये जो सवाल देख रहे हो बच्चों, है ना, एनसीईआरटी का ही है, बुक के इनसाइड में ही दिया हुआ है, चैप्टर के अंदर ही। बड़ी अच्छा सवाल और बड़ा थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स जैसा देखने में लगता है, बनाते हैं इसको। देखो क्या है, find current in each branch of the network. जो नेटवर्क ऑफ रेजिस्टर्स और बैटरीज दिख रहा है, हर ब्रांच में हमें करंट चाहिए। तो मतलब क्या बोले, जैसे देखो तीन तार यहां पर मिल रहा है, तीन तार देखो यहां पर मिल रहा है, मिल रहा है, ठीक है, तीन तार देखो यहां भी मिल रहा है, तीन तार यहां भी मिल रहा है, तीन तार यहां भी मिल रहा है। तो ये सब जो है अगर हम लोग पॉइंट्स अगर डिनोट कर दे, कुछ नामकरण कर दे, मान लो यह है ए, यह है बी, यह है सी, यह क्या है डी, ठीक। तो देखो क्या है बच्चों, ये एक जंक्शन हो गया, ये एक जंक्शन हो गया, तो जंक्शन जंक्शन के बीच में ये जो दिख रहा है इट इज ए ब्रांच। फिर जंक्शन जंक्शन ये क्या है एक ब्रांच, फिर ये भी क्या है एक ब्रांच, ये भी ब्रांच, ये भी ब्रांच, और इस साइड भी क्या है एक ब्रांच। तो बहुत सारे ब्रांचेस हैं, सारे ब्रांचेस में बोला है कि करंट निकालो। तो हम लोग करें क्या, करंट बनाते हैं सबसे पहले, जिधर मन तिधर बना सकते हो, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं, बनाना चालू करें। तो कहाँ कहाँ बैटरी है भाई, एक बैटरी यहाँ है, एक बैटरी उधर है, ठीक है। अब 10 वोल्ट है तो इधर से मान लेते हैं, बोले जहाँ बैटरी रहे वहीं से मानो कि यहाँ करंट निकल रहा है, और उसी जैसे बड़ा बैटरी है उसके पॉजिटिव टर्म से मानेंगे तो पॉजिटिव आंसर आता है, दिमाग के बैकग्राउंड में हमारा चल रहा है। तो लेट बोलते हैं कि भाई यहाँ से कोई करंट है I one, वो निकल रहा है, गया यहाँ, तो लेट इधर चला गया कितना आई टू, अब उधर आई टू चला गया। अब देखो बहुत सारा जैसे कॉम्प्लेक्स सर्किट दिखे जब, हाँ बहुत सारे लूप, तब हमेशा क्या करना बच्चों, जितना कम वेरिएबल हो सके उतना कम वेरिएबल आप यूज करो। मैं क्या कह रहा हूँ कि जैसे दो ही छोटा था तो I one I two I three मान लिए, लेकिन देख रहे हो अब यहाँ से गया यहाँ डिस्ट्रीब्यूट होगा, फिर वहाँ कैसे डिस्ट्रीब्यूट होगा, यहाँ कैसे जाएगा, मतलब बहुत सारा जब हो कम वेरिएबल का यूज करें, क्योंकि फिर इक्वेशंस नहीं तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ जाएगा, ठीक। तो करते क्या है, I one यहाँ आया, उसमें से आई टू इधर चला गया, तो बताओ इधर कितना चला जाएगा, पांच रुपये से दो इधर चल गया था, तीन इधर, यानी करो कैसे I one minus I two जो है वो किधर फ्लो करेगा, इस साइड फ्लो करेगा, ठीक। अब आते हैं इस जंक्शन पर, देखो यहां से आ रहा है आई टू, अच्छा अब ये एक बैटरी है, बैटरी से पता है करंट निकलेगा, है ना, इस रास्ते में भी तो करंट फ्लो करेगा। तो सिंस हम मान लेते हैं कि इधर से फ्लो कर रहा है कितना करंट, I three positive terminal से। तो देखो इस जंक्शन पर होगा क्या, इधर से आई टू, इधर से I three, तो भैया दोनों आ रहा है, तो इधर से जाएगा कितना, I two plus I three, क्योंकि total incoming equal to total outgoing, incoming दोनों ऐसे है, एक ही रास्ता है, तो दोनों मिलकर के इधर चला गया। ठीक, फिर से एक जंक्शन आया, यहाँ पर क्या करें, डिस्ट्रीब्यूट करो, आ रहा है I two plus I three, आ रहा है I two plus I three, और उसमें से देखें कि इधर I one निकल गया, तो I two plus I three आ रहा है, उसमें से I one चला गया, तो भैया बचेगा क्या, तो बोले I two plus I three minus I one कर दो, वो बचेगा, तो वो फ्लो करेगा किधर, इधर, I two plus I three और माइनस कितना हो जाएगा I one, वो फ्लो करेगा इस ब्रांच में। तो हर ब्रांच में करंट इंडिकेट हो गया। अब आता है हमारा बारी कि भाई हम किधर चलेंगे, तो जिधर चलना है चल दो, लेट चलते हैं ऐसे, लेट चलते हैं जिधर चलना है ऐसे, इस तरह से लेट इसमें चलते हैं, जैसे मान लो ऐसे हो गया। अब हम लोग लिखना चालू करते हैं बच्चों, ऐसा करते हैं, इसको लूप वन नाम दे देते हैं, इसको लूप टू दे देते हैं, इसको लूप थ्री दे देते हैं। तो केवीएल इन लूप वन लिख लो, मार्किंग कर लो, है ना आप लोग भी। शुरू शुरू हो जा केवीएल इन लूप नंबर वन, कैसे लिखेंगे, तो यहाँ से चलना चालू कर रहे हैं, ठीक है, शुरू करते हैं यहाँ से मान लो, तो इधर से चल रहे हैं छोटा आदमी से बड़ा आदमी, प्लस टेन, तो प्लस टेन हो गया। चलते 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 हम जा रहे हैं इधर, करंट भी साथ साथ, तो माइनस फोर आई टू, ठीक है। चलते चलते हम आ रहे हैं ऐसे ऐसे, तो साथ साथ हो जाएंगे, तो माइनस हो जाएगा टू टाइम्स, टू टाइम्स कितना, I two plus I three. फिर आते आते हम चल रहे हैं ऐसे, देखो इस लूप में है ना, तो ऐसे चल रहे हैं, तो इस यहाँ पर करंट कौन है, I one, और हम चल रहे हैं साथ साथ, तो माइनस, यानी कि माइनस वन टाइम्स क्या हो जाएगा, I one. खत्म। टेन वोल्ट का तो लिख लिए, summation of all the voltages is equal to क्या हो गया, जीरो। तो पहला जो एक्सप्रेशन आया, थोड़ा सा इसको जरा दाएं बाएं करके लिखे, ये I one है, आई टू, पूरा पहले सबसे पहले ना हमेशा क्या करें, खोल दीजिए पहले बढ़िया से, तब minus four I two minus two I two minus two I three minus I one minus I one equal to हो गया जीरो। हेंस देखो ये कितना आ रहा है, सिक्स आई टू। तो कैसे लिखोगे बच्चों, ऐसा करते हैं, ये सब नेगेटिव है ना, उधर चला जाएगा, तो देखो हो जाएगा ten minus six I two minus two I three minus I one equal to zero. Arrange करके लिखोगे तो I one गया उधर, plus six I two plus two I three, देखो क्या कह रहे हैं, वो उधर वो उधर वो उधर, तो सब उधर हो गया पॉजिटिव पॉजिटिव, इक्वल टू क्या हो गया टेन, तो इक्वल टू हो गया टेन। This is समीकरण नंबर कितना, एक, इक्वेशन नंबर वन। तीन वेरिएबल में आया हुआ है, तो जब भी तीन वेरिएबल में अगर आ रहा हो तो यूनिट थ्री इक्वेशंस, कितना equation, three equations to solve it. कोई बात नहीं, चलो जैसे एक में केवीएल लगाएं, अब हम लोग लगाते हैं किसमें, KVL in loop two, KVL in loop two, loop two, loop two कौन है ये, कैसे चल रहे हैं भाई, ऐसे चल रहे हैं, ठीक है, ऐसे। तो शुरू करते हैं यहीं से, तो हम चल रहे हैं ऐसे, करंट आ रहा है सामने से टकरा गए तो प्लस, यानी कि प्लस फोर टाइम्स हो जाएगा, प्लस फोर टाइम्स हो जाएगा कितना, I one minus I two, ठीक है। चलते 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 ऐसे, बड़ा से छोटा तो माइनस टेन। अच्छा हम चल रहे हैं ऐसे, यहाँ पर आई वन करंट आ रहा है ऐसे बच्चों, टकरा रहे हैं, देख रहे हो, ये वाला वायलेट वाला ऐसे करंट आ रहा है ऐसे, टकराए तो प्लस, तो प्लस कितना हो जाएगा I one, one into I one I one. फिर हम चल रहे हैं ऐसे ऐसे, देखो ऐसे हम चल रहे हैं ऐसे, ये करंट क्या है भाई साहब मेरे साथ साथ है तो माइनस, यानी कि माइनस टू टाइम्स हो जाएगा इतना, तो माइनस टू टाइम्स हो जाएगा कितना, I two plus I three minus कितना है आई वन। देखो कितना है I two plus I three minus इतना, और फोर वाला तो हम लिख ही दिए, तो summation of all the voltages is equal to क्या हो गया जीरो। पहले खोलते हैं इसको, कितना है भाई four I one minus four I two minus ten plus I one minus two I two minus two I three minus minus plus two I one equal to क्या है जीरो। वन वन कहीं दिख रहा है क्या, यह है वन वन टू, एक और है ये, ये और कितना है ये, तो ये I one हो गया। आई टू कहाँ है चार और दो, और I three कितना है सिर्फ एक। तो क्या लिखेंगे इसको अपने से बच्चों ट्राई करो और कसम से आंसर मैच करना, हाँ मजा आ जाएगा अगर आंसर आ गया सही सही तो <laughs> लगेगा कि समझ लो कि आप केवीएल सीख गए अगर ये सॉल्व कर पाए तो। I one कितना था चार एक पाँच और दो कितना है सात, यानी कि seven I one. I two कितना है ये और ये, तो चार दो छः माइनस छः आई टू। I three कितना है सिर्फ एक, minus two I three. Summation of all the current मतलब वोल्टेज हो गया, तो बच रहा है नंबर्स में सिर्फ माइनस टेन, तो माइनस टेन वो उधर चला जाएगा, क्या हो जाएगा टेन हो जाएगा। तो this is equation number क्या हो गया टू, इक्वेशन नंबर टू। अब आते हैं केवीएल इन, एक और लूप में लगाते हैं KVL in loop three, KVL in loop three. तो यहीं पर लिखते हैं बच्चों केवीएल इन लूप थ्री लगाओ, कहीं से लिखना चालू करें ऐसे, सॉरी कैसे चल रहे हैं ऐसे मान लिए है ना, ठीक है, ऐसे ऐसे मान लिए। तो देखो छोटा से बड़ा तो प्लस फाइव, छोटा से बड़ा क्या हो गया प्लस फाइव, प्लस फाइव चलते चलते ऐसे चल रहे हैं, चल रहे हैं, ऐसे आ रहे हैं, तो भैया सेम डायरेक्शन में है तो माइनस, तो minus two times, minus two times. इसीलिए हिंदी कोडिंग किया ताकि कंफ्यूजन ना हो, टकराए तो प्लस, ठीक है, साथ ही साथ है माइनस। फिर हम चल रहे हैं, देखो मेरे साथ साथ है तो फिर से माइनस होगा, है ना, तो ये हो जाएगा माइनस टू टाइम्स कितना I two plus I three, तो minus two times I two plus I three. ये थोड़ा सा मतलब कॉम्प्लेक्स सवाल है, और तो कुछ है नहीं, इक्वल टू जीरो, तीन चीज़ है ना, एक दो तीन, तो तीन टर्म हो गया। इसको भी खोलो तो five minus two I two minus two I three minus two I two minus two I three plus two I one equal to हो गया जीरो। ब्रैकेट खोल दिए, माइनस माइनस प्लस। अब आई वन आई वन कहाँ है, आई वन तो सिर्फ एक है, आई टू आई टू कहाँ है, ये दोनों आई टू है, ये दोनों कितना है आई थ्री है, ठीक है। तो two I one, two I one है, आई टू में कौन कौन है, ये और ये, तो माइनस दो माइनस दो माइनस चार आई टू, आई थ्री में कितना है ये और ये, तो यानी माइनस चार आई थ्री, ठीक है। वोल्टेज में सिर्फ एक है। देखो बच्चों ये सब हम यहीं पर लिख रहे हैं, यह प्लस फाइव तो उधर चला गया तो क्या हो जाएगा माइनस फाइव, ठीक है। ये सब यही करंट लिखे हैं तो उधर चला गया minus five, this is equation number three. तो तीन इक्वेशन मेरे पास जो आया है उन तीनों इक्वेशंस का जो है पैरामीटर सब एक साथ हम लोग लिखते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं क्या लिखूं, ये देखिए जरा, सबसे पहला इक्वेशन नंबर वन देखना क्या है, I one plus six I two plus two I three equal to है ten, this is equation number one. Equation two है seven I one minus six I two minus two I three equal to है ten, this is equation number two. Equation number three कौन सा है भाई, two I one minus four minus four minus five, two I one, two I one minus four I two minus four I three I equal to कहता है minus five, this is equation number three. अब देखो मेरे पास क्या है, बस अब समझो मैथमेटिक्स है भाई, तीन इक्वेशन है, तीन वेरिएबल अब सॉल्व करते रहिए। तो करते क्या है बच्चों, हम क्या करते हैं देखो जरा क्या है, यहाँ पर I one देख रहे हो अकेला है, तो इक्वेशन वन नंबर से ना हम I one निकाल लेते हैं। I one बराबर कुछ आएगा in terms of I two और I three, थोड़ा सा लेंदी होगा लेकिन कोई बात नहीं। अब वो I one का वैल्यू हम इसमें रखेंगे और इसमें रखेंगे तो क्या होगा, मेरे पास दो इक्वेशन आ जाएगा आई टू और I three में, तो आराम से आई टू और I three का वैल्यू निकल जाएगा। तो देखो क्या करेंगे, फ्रॉम इक्वेशन वन I one बराबर हम लोग लिख क्या सकते हैं, तो बोलेंगे ten minus ten minus six I two minus two I three हो गया ये। अब इसी को हम लोग देखो पुट करेंगे, कहाँ पता है, पुट इन टू, तो ये जो आया इक्वेशन नंबर कौन सा आया फोर, फोर को पुट कर दो किसमें, इसमें, और फिर को फोर को पुट करेंगे इसमें, ठीक। तो पुट इन टू, टू में पुट करो भाई, कितना आ रहा है देखिए क्या आ रहा है, seven times I one, I one, I one के जगह पर अब लिख सकते हैं हम लोग ten minus six I two minus two I three, ये हो गया माइनस सिक्स आई टू। डरिएगा मत कि सर क्या हो रहा है, ये एनसीईआरटी का ही सवाल बना रहा हूं, ठीक, ये हो गया। अब हम लोग इसको क्या करते हैं बच्चों, बढ़िया से सॉल्व करते हैं। देखो आई टू और I three में कुछ कुछ आएगा, हाँ, तो सॉल्व कर दिए। दस सात दस सत्तर माइनस सात छक बयालीस आई टू माइनस सात दूनी चौदह I three, ठीक है, minus six I two minus two I three equal to क्या हो गया टेन। यहाँ पर क्या है भाई, I one I one I one नहीं है, सॉरी अब तो आई टू और I three होगा ना, तो ये ये तो देखो माइनस बयालीस माइनस छः तो माइनस अड़तालीस आई टू चौदह और दो कितना हो जाएगा सोलह, तो सोलह I three, ठीक है खत्म। ये है सेवेंटी, तो उस साइड चला गया माइनस, सॉरी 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 एक और है ना, ध्यान से ध्यान से ध्यान से, इधर कितना है बच्चों टेन, कितना है टेन, और ये है सेवेंटी उधर चला जाएगा minus seventy, hence minus forty eight I two minus सोलह I three equal to हो जाएगा कितना माइनस सिक्सटी। क्या कुछ सिंप्लीफाई किया जा सकता है क्या? दो से तो कटेगा ही, चार से, चार से कटेगा, चार से भी कटेगा, तो देखो चार से ना कॉमन ले लेते हैं, जैसे ही चार से कॉमन लेगो देखो क्या होगा, बारह चौक अड़तालीस, बारह चौक अड़तालीस, तो बारह यहाँ हो गया, चार चौक सोलह, ये आई इक्वल टू हो गया यहाँ पर कितना, देखो क्या लिखोगे, चार अगर कॉमन लेंगे बच्चों तो हम लोग क्या लिख सकते हैं पंद्रह चौक साठ, यानी कि माइनस पंद्रह होगा क्या, फोर फोर चला गया। अब ये सब माइनस है तो भाई माइनस भी कॉमन ले लेंगे तो वो भी माइनस गया, ये भी माइनस गया, यहाँ पर क्या आ जाएगा प्लस में आ जाएगा। क्या मैं कह रहा हूँ कि माइनस कॉमन ले लो, तो माइनस अगर कॉमन लेंगे तो ये होगा ट्वेल्व आई टू प्लस कितना four I three, I equal to हो जाएगा माइनस फिफ्टीन, माइनस माइनस गया, यानी कि फाइनल मेरे पास कुछ आ रहा है twelve I two plus four I three equal to कितना है fifteen. This is equation number कितना होगा five number. I two I three में एक रिलेशन आ गया। अब ये जो I one है उसको हम पुट करते हैं फोर को कहां पर थ्री में, put I one in equation number कहां थ्री, इसमें पुट करिए I one का जो वैल्यू है, ठीक है। तो ये आ जाएगा two times I one, two times I one, I one है कितना ten minus six I two, ten minus six I two minus कितना टू I three, तो माइनस टू टाइम्स कितना है I three. पूरा डिटेल में बढ़िया से लिख दे रहा हूँ ताकि कहीं कंफ्यूजन ना आए किसी भी स्टूडेंट को, ठीक है। तो ये two times I one minus four I two minus four I three minus four I two minus four I three equal to कितना है माइनस फाइव, माइनस फाइव। चलो सॉल्व करते हैं, तो ट्वेंटी माइनस छः दूनी बारह आई टू माइनस दो दूनी चार I three minus four I two minus four I three equal to कितना है माइनस फाइव। <laughs> बोलोगे सर ये हो क्या रहा है, ये हो क्या रहा है, कुछ नहीं हो रहा है, बस सॉल्विंग हो रहा है, छोटा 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 छोटा, बस लिखते जाइए लिखते जाइए। आई टू आई टू ये दोनों, I three I three ये दोनों, तो कितना हो गया भाई बारह चार सोलह, तो माइनस सोलह आई टू, फिर चार चार कितना है minus eight I three equal to minus five, और ये बीस उधर चल जाएगा माइनस बीस। फिर से देखो सब नेगेटिव आ रहा है ना, इतना I three equal to कितना है माइनस पच्चीस, माइनस पच्चीस, माइनस उड़ा दें तो ये हो जाएगा सोलह I two plus eight I three equal to हो जाएगा कितना पच्चीस। ये कितना नंबर इक्वेशन हो गया, इक्वेशन नंबर सिक्स।
सोलह आठ प्लस प्लस सब हो गया, ठीक है। अब फाइनल देखो ये क्या ट्वेल्व आई टू इतना और है मेरे पास, तो इक्वेशन नंबर फाइव सिक्स को बच्चों साइमल्टेनियसली सॉल्व करेंगे, we will get the value of I two and I three. तो फाइव एंड सिक्स को सॉल्व करते हैं, देखो कितना है फाइव में, तो twelve I two plus four I three equal to है पंद्रह, और उधर आया हुआ है सोलह I two plus eight I three equal to कितना आया हुआ है पच्चीस, ठीक है। सॉल्व करें, कैसे सॉल्व होगा, कौन आसान है, तो यहाँ देखो ये है आठ, ये है चार बच्चों, है ना, तो बारह सोलह ही तो चलो बड़ा है। तो क्या करते हैं, इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं कितना से पता है, टू से। जैसे टू से मल्टीप्लाई करें तो ये हो जाएगा आठ, है ना, तो ये आठ आठ हम लोग सब्ट्रैक्ट कर देंगे, कैंसिल हो जाएगा। यानी कि अगर जब मल्टीप्लाई करें तो भाई बनेगा क्या, दो से मल्टीप्लाई करो तो बारह दूना चौबीस आई टू प्लस चार दूनी आठ आई थ्री प्लस पंद्रह दूना तीस, और ये वाला इक्वेशन जस के तस है वैसा ही plus eight I three equal to कितना है पच्चीस, ठीक है, माइनस माइनस माइनस, तो प्लस माइनस क्या हो गया, कट गया। ये कितना आ जाए, इधर कितना आ जाएगा देखो, चौबीस में से बच्चों सोलह जाएगा, कितना आ जाएगा आठ आई टू, और ये तीस में से पच्चीस चला जाएगा, कितना आ जाएगा पाँच, यानी कि आई टू बराबर देखो मेरा आंसर आ गया पाँच बटे आठ एम्पियर, और प्लस आया है यानी कि सही है डायरेक्शन जो हमने माना होगा। आई टू निकल गया, तो अब I three निकाल लो किसी इक्वेशन में पुट करके, जैसे आई टू निकला तो हम I three निकाल लेते हैं किसी में, चलो इसी में पुट कर लेते हैं, ठीक है। आई टू का वैल्यू कितना है पाँच बटे आठ, तो ये देखो कितना हो जाएगा सोलह I two plus eight I three equal to है पच्चीस, इस इक्वेशन से, ठीक है। सोलह I two plus eight I three, I two पाँच बटे आठ, आई टू पाँच बटे आठ, तो ये हो गया पाँच बटे आठ plus eight I three equal to कितना है ट्वेंटी फाइव, तो ये आठ दूनी सोलह यानी कि पाँच दूनी दस plus eight I three equal to पच्चीस, यानी कि eight I three equal to हो जाएगा पच्चीस में से दस चला गया बच्चों को कितना आ रहा है पंद्रह, ठीक है, पंद्रह दस पच्चीस, यानी कि I three बराबर मेरा आंसर आ रहा है कितना पंद्रह बटे आठ, पंद्रह बटे आठ, पाँच दूनी दस, ठीक है ना, कोई दिक्कत तो नहीं है, पाँच दूनी दस, पच्चीस में से दस गया तो पंद्रह, पंद्रह बटे आठ, ठीक है। आई टू I three निकल गया, अब हमें क्या चाहिए I one, तो I one का एक्सप्रेशन आया हुआ है in terms of I two and I three, लिख लीजिए बढ़िया से। तो आई टू है पाँच बटे आठ और पंद्रह बटे आठ, पाँच बटे आठ, पंद्रह बटे आठ, ये देखो from equation four, from equation four क्या है भाई मेरे पास, नेक्स्ट पेज में कर लेता हूं, है ना।
फ्रॉम इक्वेशन फोर, दो चीज अभी पहले जो मेरे पास आया हुआ है आई टू पाँच बटे आठ और आई थ्री पंद्रह बटे आठ एम्पियर, ठीक है। I one बराबर क्या आया हुआ पहले लिख लेते हैं एक बार, टेन माइनस कितना था, ten minus six minus two, ten minus six minus two I three, ठीक है, सॉल्व करते हैं। तो ten minus six I two कितना है पाँच बटे आठ, तो भैया पाँच बटे आठ हो गया, minus two times I three कितना है पंद्रह बटे आठ, काट छाट करें तो तीन दूनी छः, तीन सॉरी दो से कटेगा ना, कितना है एक सेकंड बच्चों, एक सेकंड, दो तिया छः, दो चौक आठ, फिर दो चौक आठ, यानी कि टेन माइनस देखो पाँच तिया पंद्रह बटे चार माइनस पंद्रह बटे कितना है चार, दोनों सेम आ गया पंद्रह बटे चार, ठीक है बढ़िया है। तो ये हो गया, देखो एलसीएम ले लेते हैं सीधे सीधी, चार तो ऊपर हो जाएगा चार दे चालीस माइनस पंद्रह माइनस कितना है पंद्रह, यानी कि चालीस माइनस तीस कितना हो जाएगा दस, दस बटे चार, तो दो दूनी चार, दो पचे दस, आंसर आ रहा है बच्चों कितना फाइव बटे two ampere. Hence I one जो है फाइव बटे टू एम्पियर आ गया है। तो सारे ब्रांचेस में बच्चों हम लोग करंट इस तरह से निकाल सकते हैं। I one कितना आ गया फाइव बटे टू एम्पियर, I one आ गया है फाइव बटे टू एम्पियर। तो these are the क्या है मेरा मेन जो करंट हो गया ना उसका आंसर हो गया पांच बटे दो, पांच बटे आठ, पंद्रह बटे आठ निकल गया। अब यहां देखिए जो बोला है ना सारे ब्रांचेस में, तो बच्चों सारे ब्रांचेस में आप वैल्यूज नहीं निकाल सकते हो, सारे ब्रांचेस में कितना होगा देखो जरा, इसमें आई टू निकल चुका है, इसमें I three इस रास्ते में पता है, यहां पर क्या आएगा I two plus I three, तो दोनों को जोड़ दीजिएगा तो निकल जाएगा। यहां पर इस ब्रांच में क्या होगा तो I two plus I three minus I one, बस जोड़ घटाव करना है, इसमें I one ही है, इसमें I one minus I two है, है ना, तो सारे हम लोग फिर अब कैलकुलेट कर सकते हैं। तो वन ऑफ द बिगेस्ट <laughs> सवाल हो गया हमारे लिए। चलिए अब आते हैं कौन सा नेक्स्ट, देखो जरा सा क्या है सेकंड जो एप्लीकेशन है kirchhoffs law का ही जो यूज करते हैं कि potential difference between two points निकालना हो हमें, तो कैसे निकालेंगे। Find V A minus V B. यहाँ ना यहाँ पर देख रखा है थ्री एम्पियर करंट, देखो एक पॉइंट ए है, थ्री एम्पियर करंट फ्लो कर रहा है, बहुत सारे बैटरी, बहुत सारे रजिस्टर्स है और पॉइंट बी है। तो जब भी कभी बोलेगा ना कि find V A minus V B, तो सबसे पहला क्या है, कोई भी नेटवर्क जो भी अभी अभी हम लोगों ने सॉल्व किया सारे है ना सर्किट्स में, तो करंट डायरेक्शन इंडिकेट कर दिया, पता है करंट क्या है, हमने कैलकुलेट भी कर लिया। अब अगर उसी में पूछेगा बताओ V A minus V B, कोई भी बताओ कैसे होगा, तो करंट तो उस रास्ते में हमें पता है, तो करना क्या है वो तरीका सीखिए जरा। देखो V A minus V B मतलब क्या है पता है क्या, वी विल, इसका मीनिंग मैं लिख रहा हूं कि we will travel from, we will travel from A to B, ठीक है। तो इसका मतलब क्या, वी विल ट्रैवल मतलब क्या, ये कौन सा डायरेक्शन भैया, आवर डायरेक्शन। तो आवर डायरेक्शन हो जाएगा किधर, ए टू बी। यही चीज है बच्चों, ए तो ए, बाद में बी तो क्या है, बी। बोलेगा V A minus V B मतलब चलना शुरू करिए ए से, जाइए कहां तक, कहां जाइए, हमारा डायरेक्शन क्या होगा, बी तक, तो बी तक। इसका मतलब है, अब ये मीनिंग ना पता हो तो फिर बड़ी समस्या है। तो हम लोग लिखते हैं इसमें, देखो सिंस इस रास्ते में थ्री एम्पियर करंट फ्लो कर रहा है तो फ्लो कर रहा है, V A minus V B मतलब ए से चालू हो जाओ और जाओ बी तक, यानी कि, यानी कि ये डायरेक्शन होगा किसका, हमारा, यानी कि अवर डायरेक्शन, ठीक है। अब जैसे ही अवर डायरेक्शन पता चल गया तो ए से बी तक लिखें कैसे वो देखिए जरा। शुरू होना है बच्चों, मैं कैसे लिखूं, यहां लिखता हूं, देखो वी ए से स्टार्ट हो गए पोटेंशियल, ठीक है, यहां से और चलते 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 पहुंच जाना है कहां तक, बी तक। तो लिखोगे कैसे, और केवीएल लगाते हुए लिखना है। तो वी ए से चल रहे हैं, ये हमारा डायरेक्शन है, हाँ करंट का भी यही है, देख लो जरा। तो हम चल रहे हैं, चलते चलते क्या हुआ, बड़ा से छोटा हो गए तो भैया घट गया है ना, बड़ा से छोटा, ठीक है। फिर चलते चलते तो हमारा इधर करंट का भी इधर, तो माइनस टकराएंगे तो प्लस होगा, तो माइनस क्या हो जाएगा, वन इंटू थ्री, तो plus one I into three I R I R I R I R, ठीक है। चल रहे हैं, बड़ा आदमी से छोटा आदमी माइनस आठ, फिर हम चल रहे हैं इधर ही, करंट भी इधर है, तो two into three same direction में माइनस, तो minus two into three ampere हो जाएगा, प्लस बड़ा आदमी से छोटा आदमी माइनस सेवन। देखो क्या है पोटेंशियल, कुछ करंट फ्लोज फ्रॉम, देखो पता है हाई से लो की तरफ फ्लो करता है, तो ठीक है। तो हम लिखते जा रहे हैं, लिखते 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 फाइनली आप पहुंच कहां तक गए, बी पॉइंट पर पहुंच गए। तो जब पहुंच जाओगे तो बोलेंगे इक्वल टू, हाँ देखो बी पॉइंट पर पहुंच गए हैं। ए से चलते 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 गए, इक्वल टू हम पहुंच गए बी पर। तो लिख लीजिए इसको, तो ये हो जाता है मेरा देखो V A minus V B. तो ये वी बी उठा करके इधर लेते आएंगे, तो पहले क्या है, पहले पैरामीटर्स लिख लेते हैं, minus three sorry minus nine plus three minus eight minus तीन दूनी छः माइनस सात इक्वल टू कितना है V B, V A equal to कितना हो जाएगा, आ, तो आठ छः चौदह, बच्चों देखो कितना है, सब माइनस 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 है ना, तो आठ छः चौदह सात तो इक्कीस हो गया, ठीक है, और माइनस नाइन यानी कितना हो रहा है माइनस तीन, माइनस कितना है तीस, सही है क्या, ये कुछ गलती तो नहीं कर दी, ये प्लस कहाँ से आ गया भाई, कहाँ से आ गए तुम, है ना, ये बच्चों साथे साथे माइनस है ना, आ, मेरे को लग रहा है कि वन इंटू थ्री में माइनस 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 होगा, है ना, सिली मिस्टेक, थोड़ा ध्यान देना है बच्चों, गलती नहीं होना है। बोल मैं रहा हूँ आप लोग को वही लिख <laughs> सिखा भी रहा हूँ, वही लिख रहा हूँ कुछ और। देखो साथ ही साथ है तो माइनस वन इंटू थ्री, जब भी रजिस्टर आएगा तो माइनस टू इंटू थ्री है ना, तो ये गड़बड़ होगा। कितना हो गया, तो ये है यहाँ पर हो जाएगा माइनस, यानी कि सारे कुछ क्या है माइनस है, तो कितना हो जाएगा माइनस इतना और एक तीन ये भी हो जाएगा, ठीक है, तो माइनस थ्री यानी कि माइनस तैंतीस, तो टोटल आ रहा है माइनस थर्टी थ्री। मेरे को प्लस खटक रहा था भाई, कैसे ऐसा होगा, तो वी ए इधर आ जाओ बच्चों, वी बी इक्वल टू हो जाएगा कितना, थर्टी थ्री वोल्ट हो जाएगा। तो V A minus V B equal to ऐसा, तो बस लिख देना है, जैसे कि potential difference between any two points, अभी बैटरी और रजिस्टर है, कैपेसिटर में मैं यहाँ कैपेसिटर लगा दिया था, इंडक्टर आएगा तो इंडक्टर लगा देगा। आईआईटी क्या करता है, एक ही लाइन में कैपेसिटर भी लगा देता है, रजिस्टर बैटरी सब लगा दिया। तो मतलब कि तीनों चैप्टर जो है एक साथ आप सीखो कैसे होता है। चलो नेक्स्ट, अब देखो ऐसा सर्किट हम मैंने बनाया है, है ना, एक लूप यहाँ ये और एक लूप यहाँ, इन दोनों के बीच में हावड़ा ब्रिज कनेक्टेड है भैया, है ना। हावड़ा से लेकर के कोलकाता के बीच में एक पुल है बिना पाया का, तो ये हावड़ा, ये हुगली नदी हो गई, ठीक है। तो बताना है हमें, देखो क्या, find V A minus V G, A point है यहाँ और जी पॉइंट है यहाँ, तो V A minus V G क्या करना है, ए से शुरू होना, चलते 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 वी जी तक पहुंच जाना है, लेकिन उसके लिए करंट तो चाहिए रास्ते में, करंट यहाँ पता ही नहीं है। तो सबसे पहले हम करंट ड्रॉ करना चालू करेंगे। देखो ये क्या है, एक लूप है, ए बी सी डी क्या है, एक लूप है। इस लूप में एक बैटरी यहाँ है, तो लेट यहाँ हम बोलते हैं कि आई वन करंट इधर फ्लो कर रहा है। तो देखो आई वन इधर फ्लो कर रहा है, तो ये I one I one I one ऐसे आएगा, आ रहा है आ रहा है आ रहा है। बताए थे बच्चों, देखो कि ये क्या है, देखो गौर करके यहाँ पर एक दो तीन, तीन तार अगर मिल रहा है तो दिस इज ए जंक्शन. क्या है ये, जंक्शन। जंक्शन से जो भी निकलते हैं और सीधे कोई एक वायर अगर कनेक्टेड हो तो वो एक ब्रांच कहलाता है, ठीक है। देखना जरा, ये जंक्शन हो गया। तो मान लो कि यहां से एक तार इधर निकला था, देखो एक ब्रांच है, जा रहा है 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 जा रहा है, तो पूरा ब्रांच ऐसे यहां पर आया हुआ है, ठीक। एक इधर निकला हो तो ये एक ब्रांच है, जा रहा जा रहा जा रहा, वहां चला गया, ठीक, कंटिन्यूएशन में कनेक्टेड है ये। तो एक ब्रांच में एक ही करंट फ्लो करता है, क्यों? क्योंकि इट इज वन रास्ता, करंट रास्ता देख के चलता है। तो देखो एक है इधर, अगर I one इधर हमने ऐसे माना तो यहां से एक्चुअली क्या होगा, I one फ्लो कर रहा होगा, जा रहा है जा रहा है जा रहा है, एक ब्रांच में I one I one I one, भैया यहां पर I one. अब इससे हमें सीख क्या मिलता है कि अगर हमने I one इस लूप में माना है तो इस जगह पर ऐसा लगता था कि अगर I one आ रहा होगा तो कुछ करंट इधर भी गया होगा तो कुछ इधर भी गया होगा, जो हमें फीलिंग पता है कि भैया तार है तो total incoming equal to outgoing होना चाहिए। लेकिन point to be noted my lord, कि since it is a branch same current has to flow in a single branch जो है, तो उसमें अगर यहाँ पर I one आ रहा है और हमें पता है कि इधर I one ही जाएगा, यानी पाँच एम्पियर आ रहा है और पाँच एम्पियर इधर चल गया, तो इधर कितना एम्पियर जाएगा, कुछ नहीं जाएगा। Total current has to flow this side. Hence यहाँ से हमें पता चलता है कि क्या पता चलता है कि इस डायरेक्शन में करंट फ्लो नहीं करेगा, यहाँ करंट फ्लो नहीं करेगा ई तक। समझ में आ गया ना बच्चों? फिर देखते हैं जरा, देखो ये क्या है, इट इज अ जंक्शन, तीन तार मिल रहा है, यहाँ पर एक रास्ता है, तो ये एक सिंगल रास्ता है, देखो ना कंटिन्यूअसली जा रहा जा रहा जा रहा है, यानी कि पूरे लूप में एक सिंगल करंट फ्लो करेगा। मान लेते हैं उदाहरण के तौर पे ये बैटरी इधर है, आप मान लो इधर आई टू फ्लो कर रहा है, तो इधर आई टू फ्लो कर रहा है, आई टू फ्लो कर रहा है, आई टू फ्लो कर रहा है। अब यहाँ आया, हमें ऐसा लगता है कि आई टू इधर आया और कुछ करंट इधर चल गया होगा और कुछ करंट इधर जाएगा, लेकिन नहीं, since it is a single loop, तो भैया आई टू है, इसका मतलब इधर भी कितना आ रहा है, देखो जरा आई टू ही आ रहा है। It means total I two इसी में गोल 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 घूम जाएगा भाई साहब, इधर करंट नहीं जाएगा। तो बड़ी अच्छा सवाल है, ऐसा ही कैपेसिटर में भी लगा दो तो भाई वो एक और सवाल बन गया। अब क्या बचता है, हमारा चलना। तो ये एक लूप है, लूप में चलो करंट इस डायरेक्शन में लिया तो हम ऐसे चल जाते हैं, ये हमारा चलना है। करंट ऐसे लिया तो लेट ऐसे चल जाते हैं। बोलोगे सर कोई रूल है कि इधर चलना है जिधर करंट? बिल्कुल भी नहीं, हम ऐसे भी चल सकते थे। तो ये है लूप नंबर वन, क्या है बच्चों, लूप वन, और वो है लूप नंबर टू। तो केवीएल लगाते हैं लूप वन में, देखो केवीएल इन लूप वन, तो लूप वन में लगाएंगे, चल रहे हैं ऐसे ऐसे, तो देखो छोटा आदमी से बड़ा आदमी प्लस टेन, चलते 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 हम जा रहे हैं ऐसे, करंट भी जा रहा है ऐसे, सेम डायरेक्शन, तो minus minus two I one, फिर ऐसे ऐसे माइनस कितना हो जाएगा देखो थ्री आई वन, फिर आ रहे हैं, फिर इधर तो कोई है ही नहीं, तो इज इक्वल टू क्या हो जाएगा जीरो। तो ये टेन, तीन दो पाँच उधर चल जाएगा, तो ये फाइव आई वन, पाँच दूनी दस, यानी आई वन आ रहा है कितना टू एम्पियर। कितना एम्पियर आ रहा है टू एम्पियर। तो इसमें टू एम्पियर फ्लो करेगा। अच्छा इसमें कितना फ्लो करेगा भाई देख लेते हैं। तो ऐसे है तो कहीं से चालू हो जाओ, इधर से चल रहे हैं ऐसे, छोटा आदमी से बड़ा आदमी, केवीएल इन लूप टू। बड़ी अच्छा कॉन्सेप्ट था यहाँ पर, है ना, कि इसमें करंट फ्लो ही नहीं कर रहा है, गजब हो गया ऐसे। तो छोटा से बड़ा हो गया तो प्लस ट्वेंटी, और चलते चलते हम चल रहे हैं ऐसे, करंट भी मेरे साथ साथ माइनस, तो माइनस सिक्स आई टू, हम चल रहे हैं ऐसे, करंट मेरे साथ साथ ही है भैया, तो minus four I two equal to क्या हो जाएगा जीरो। साथ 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 चलते जाओगे तो माइनस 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 माइनस, छः चार कितना हो रहा है दस, तो यानी ये ट्वेंटी, तो उधर हो जाएगा जा करके टेन आई टू, ये चला गया चला गया, आई टू बराबर कितना आ रहा है टू एम्पियर।
प्लस प्लस ही है, आ दोनों सेम आंसर आ गया। अच्छा ऐसा है, कुछ गलती तो नहीं हो गया। <laughs> दस तीन दो पाँच दूनी दस छः चार, अच्छा सेटिंग किया हुआ है इस तरह से, ओह ये सेम आंसर आया। और प्लस या यानी कि ठीक है, जैसा माने हैं करंट का वैसे ही है, क्योंकि बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से मानने पर अच्छा बात होता है। बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से अगर करंट मानोगे तो अच्छा बात होता है, प्लस आएगा। मान लो इधर मान लेते हैं माइनस आ जाता, फिर घुमाना पड़ता, ठीक सर्किट। अब हमें चाहिए ए से लेकर के जी के बीच में पोटेंशियल का डिफरेंस, तो करना क्या है, ए से जाते जाओ, तो ए से लेकर के जी तक पहुंचोगे कैसे, कैसे पहुंचोगे बच्चों? तो बोलते हैं ठीक इधर चलना चालू करते हैं। देखो ए से जा रहे हैं, स्वाभाविक है हावड़ा ब्रिज होकर के ही, हावड़ा से कोलकाता कैसे पहुंचेंगे, हावड़ा ब्रिज से, तो ऐसे चल रहे हैं, तो पहुंचे यहाँ तक। अब यहाँ से लेकर के जी तक आप कैसे पहुंचना चाहते हो, उस रास्ते से पहुंचना चाहते हो या फिर इस रास्ते से पहुंचना चाहते हो जी तक? तो जिधर कम डिवाइसेस कनेक्टेड हो ना उस रास्ते से जाओ, ताकि कम टर्म लिखना पड़े। इधर से जाते हैं तो दो बार लिखना पड़ेगा, उधर से जाते हैं तो एक ही रजिस्टर है, तो भैया इधर से लेकर करके ऐसे पहुंच जाओ, ए से लेकर के जी तक। बोलोगे सर ऐसे जाएंगे तो क्या अलग आंसर आएगा? बिल्कुल भी नहीं, आप ऐसे जाओगे ना you will have the same answer, आप खुद से ट्राई करना, ठीक है। तो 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 क्या बोले, वी ए माइनस वी जी निकालने के लिए देखो start from A go to G, तो हमारा डायरेक्शन ये हो गया। ग्रीन वाला जो मैंने लिखा है किसका है भैया, ग्रीन किसका डायरेक्शन है, हमारा, हम लोग चल रहे हैं। चलो शुरू करते हैं। तो वी ए से चलना चालू किए तो यहाँ पर जो पोटेंशियल है, चल रहे हैं चल रहे हैं चल रहे हैं चल रहे हैं चल रहे हैं। तो जब पता है जब बैटरी आता है तो करंट से हमें मतलब नहीं होता है, करंट फ्लो नहीं कर रहा है, लेकिन बैटरी आया है तो हमको पोटेंशियल डिफरेंस लिखना पड़ेगा। इसलिए शुरू में ही लिखाए थे कि जब बैटरी आता है ना we consider only our direction, लेकिन जब रजिस्टर आता है ना we consider both direction. Battery है, चल रहे हैं, छोटा आदमी से बड़ा आदमी हो गया तो प्लस फोर आपको ये लिखना पड़ेगा। करंट नहीं फ्लो कर रहा है लेकिन फिर भी लिखना होगा, ठीक। चलते चलते इसमें तो करंट ही नहीं फ्लो कर रहा है, तो भैया ये हो जाएगा कितना, जीरो इंटू वन हो जाएगा, आई इंटू आर करेंगे ये जीरो, ठीक। उसके बाद यहाँ चलते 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 इधर तो कुछ है नहीं, चलते चलते देखो हम आ रहे हैं बच्चों ऐसे, हम आ रहे हैं ऐसे, आ करंट फ्लो कर रहा है ऐसे, टकरा रहे हैं तो प्लस, तो प्लस कितना सिक्स आई टू, कितना हो जाएगा plus six I two, plus six I two summation. अब पहुंच गए कहां तक भैया, चलते चलते जी पॉइंट तक, तो ये हो गया। तो वी ए प्लस फोर, ये तो जीरो, कहानी हो गया खत्म, plus six times I two, I two देखो निकला हुआ है कितना दो, इक्वल टू क्या है V G, hence V A plus देखो छः दूनी बारह चार कितना हो जाएगा सोलह, equal to V G, hence V A minus V G, V A minus जो वी जी हो जाएगा, इसको इधर लेते हैं, ये सोलह उधर चल गया, आंसर आ जाएगा कितना बच्चों माइनस सिक्सटीन वोल्ट।
अब आप जैसे भी वहां तक पहुंचोगे, दूसरा रास्ता भी बताया था ना, उधर से भी पहुंच के देखो आंसर माइनस सिक्सटीन ही आएगा, ये खासियत है। समझ में आ गया बढ़िया से। चलिए अब आते बच्चों, देखो केवीएल तो कंप्लीट हो गया यहाँ पर, ठीक है। अब डीपीपी के अंदर जो सवाल रहेगा और भी सारा जो सवाल हम डालेंगे तो उसमें ट्राई करना, फिर वीडियो सॉल्यूशन देखना, ठीक, कहीं दिक्कत आएगा नहीं। चलिए टाइप नंबर सिक्स देखो, एक नया मेथड, point potential method, जिसको कि हम लोग बोलते हैं नोडल मेथड। क्या है भैया नोडल मेथड? तो जैसे नोड आता है ना, ये नोड वर्ड जो आता है, तो हमें पता है कि दो चीज, एक तो जिसको जंक्शन बोलते हैं ना, जंक्शन, उसी को हम लोग नोड बोलते हैं, यानी ये कहीं ना कहीं नोडल मेथड या जंक्शन मेथड कुछ ना कुछ है। देखो क्या है, तो it is based on KCL, Kirchhoff's current law. और Kirchhoff's Current Law क्या है कि कोई भी एक जंक्शन अगर हो, कोई भी एक जंक्शन हो या नोड हो, तो भैया इनकमिंग करंट जो होता है is equal to outgoing current हो जाता है, ये हम जानते हैं, यानी वही चीज हम लोग यहाँ लगाएंगे, ठीक है। कैसे सवाल में ये वाला पॉइंट पोटेंशियल लगता है बच्चों? पॉइंट मतलब जंक्शन, और वहां पर पोटेंशियल हमको कुछ ना कुछ लिखना है, यानी एक जंक्शन पर, एक जंक्शन पर आपको कोई ना कोई पोटेंशियल लिखना होगा, तो नाम हो गया जंक्शन पोटेंशियल मेथड या point potential method या फिर नोडल मेथड जो बोलो, ठीक। देखना जरा क्या है, पहले, पहले आप इसको लिख लो, हाँ, जो भी पॉइंट है ना लिख लो, मेथड है कि कैसे आपको सॉल्व करना है, किस टाइप ऑफ क्वेश्चन को हमको सॉल्व करेंगे बच्चों। ये सवाल देखो ऐसा है, इस तरह से बना हुआ है, दो लूप, ठीक। अभी एक चीज दिखाता हूं आपको, वैल्यूज देख रहे हो 6, 8, 12, 28, 54। ये सेम सवाल जो है ना मैंने आप लोग को केवीएल से कराया था। देखो अट्ठाईस चौवन दिख रहा है ना, अट्ठाईस चौवन का क्वेश्चन कहाँ है भाई, अट्ठाईस चौवन का कहाँ है, आप अपने कॉपी में देखना, इसलिए मैं ऐसा दिखा रहा हूं ताकि ना रियलाइज हो कि कैसे केवीएल से भी बना सकते हैं और कैसे, देखो भाई 6, 8, 12, 28 और क्या है चौवन, ये वाला सवाल जो हमने सॉल्व किया था, जिसका कि आंसर यहां से I one माने थे, इधर आई टू गया था, इधर I three, और आंसर कितना आया था बच्चों, I three one बटे टू, वन बटे थ्री और कितना है फाइव बटे सिक्स, ये सब आंसर आया था केवीएल से। अब यही हूबहू सेम सवाल पहले ट्राई करते हैं किसे, point potential method से, देखें कि आंसर अगर यही आ गया इसका मतलब कि ठीक ठाक है ना, सही मेथड पढ़ रहे हैं। <laughs> तो दूसरे तरीका से बनाने का तरीका देखो क्या है, जब भी कभी आपके पास तीन तार या तीन से ज्यादा तार कहीं पर अगर मीट कर रहा हो एक सवाल के अंदर, तो हम लोग उसको बोलते हैं जंक्शन। यहां पर अगर देखें तो तीन तार यहां मिल रहा है, so this is a junction. क्या है बच्चों, यह है मेरा जंक्शन, या फिर हम लोग इसको नोड बोल सकते हैं, ठीक है। यहां भी तीन तार मिल रहा है तो इसको हम लोग बोल सकते हैं जंक्शन।
या आप बोल सकते हैं नोड। बड़ी आसान मेथड होता है ये वाला, अगर सीख गए बढ़िया से तो, <laughs> नहीं तो फिर मुश्किल है। तो जैसे जंक्शन और नोड है, देखो यहाँ भी जंक्शन यहाँ भी जंक्शन, हमें करना क्या होता है, उस जंक्शन पर एक पोटेंशियल मानना होता है, जैसा मेथड कहता है। तो देखो करना क्या है, take potential, potential of any one junction to be zero. कोई एक जंक्शन का पोटेंशियल जीरो मान लो, और while assume potential of any other junction जो है उसको मान लेते हैं लेट इट बी एक्स। क्या एक्स भाई, पोटेंशियल मान रहे हैं, यानी कि उसको आप वी भी मान सकते हो, ठीक है, वी वोल्ट एक्स वोल्ट मान लिए, तो हमें एक्स निकालना होगा। तो भाई कहाँ है देखते हैं, सवाल से ही आपको सॉल्व करा रहा हूं। तो लेट हमेशा क्या है ना, ऊपर जो रहे उसको कोई मान लो कि हाई, मतलब एक पोटेंशियल है एक्स, और यहाँ का जो पोटेंशियल है बच्चों उसको हम लोग कितना मान लेते हैं जीरो। तो इधर मान लिए जीरो, यहाँ पर क्या मान लिए एक्स। अब सोचो यह है एक्स, यानी कि कोई ना कोई वोल्टेज है, तो ये हाई पोटेंशियल हो गया, और यह है जीरो तो ये लो पोटेंशियल हो गया, यानी कि करंट फ्लो करेगा किधर, हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ, ठीक है। तो जो भी हम लोग इसको माने हैं एक्स, तो भैया ये हमेशा जो मानते हैं वो होता है कैसा, हाई पोटेंशियल, और जो जीरो हो गया वो कैसा हो गया, लो पोटेंशियल। अब इसे होगा क्या, सवाल वही है बच्चों, हमसे पूछता find current flowing through each resistor या थ्रू ईच ब्रांच। ये एक जंक्शन है तो एक ब्रांच इधर हो गया, जंक्शन जंक्शन के बीच में एक ब्रांच इधर, एक ब्रांच इधर, तो इसमें कितना करंट, इसमें कितना करंट, इसमें कितना करंट फ्लो करेगा। करना क्या होता है हमें ये तो समझ में आ गया भैया, हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ करंट फ्लो करेगा, ठीक। अभी आप कुछ लिखना मत। तो हम बोलते हैं कि लेट ये हाई है तो मान लो यहां से करंट फ्लो कर रहा है इधर से आई वन, मान लो इधर से फ्लो कर रहा है आई टू, मान लो इधर से फ्लो कर रहा है कितना आई थ्री। ये क्या होता है, ये हम अपने से मान लेते हैं कि लेट हाई पोटेंशियल जो हमने माना वहां से हाई से लो, हाई से लो, हाई से लो, एक और ब्रांच रहता उधर भी हम करंट फ्लो करा देते आई फोर, ठीक है। अपने से सब करा दिए फ्लो हाई से लो के तरफ। बोलोगे सर कोई जरूरी है सब करंट ऐसे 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 ही फ्लो करेगा, ऐसा भी तो होगा जो पिछला सवाल देखे थे यही वाला, उसमें देखे थे आई वन इधर से फ्लो कर रहा था। इसका मतलब है बच्चों क्या कि अगर आप I one कुछ मानोगे ना इस तरह से तो ये नेगेटिव आंसर आ जाएगा, समझिएगा। तो हमारे लिए क्या आज़ादी होता है कि आप हमेशा मानो हाई से लो के तरफ, हाई से लो के तरफ, हाई से लो के तरफ करंट फ्लो कर रहा है, मान लिए, ठीक है, अपने आप आंसर आ जाएगा करंट का। प्लस आया तो समझिए कि हमने ठीक माना है, और अगर माइनस आ गया तो समझिए कि हम डायरेक्शन उल्टा कर देंगे कि रियलिटी में कुछ और डायरेक्शन में करंट फ्लो कर रहा है, ठीक है। मैकेनिज्म समझ में आ रहा है बढ़िया से, सीख जाओगे ना, <laughs> कुछ ही सेकंड में आंसर बना दोगे। समझा रहा हूं फर्स्ट टाइम इसीलिए टाइम लग रहा है।
अब, अब करना क्या होता है, तो देखो क्या है, फाइंड एक्स। अब जो एक्स जो आपने माना है पोटेंशियल जो हाई है, फाइंड एक्स कैसे, using KCL and find all currents. KCL मतलब Kirchhoff's current law. Kirchhoff's current law क्या बोलता है बच्चों, कि किसी भी जंक्शन पर सारे करंट्स का algebraic sum is equal to zero. तो देखो क्या है, लिखे है ना ये वाला फाइंड एक्स, तो हमें एक्स निकालना होगा। तो ये एक्स निकालना होगा कैसे, तो इस जगह पर हम लोग लगाएंगे KCL, और KCL क्या कहता है, summation of all the currents. तो ये देखो एक I one है, एक आई टू है, एक आई टू है, एक I three, all the current summation is equal to zero, यानी कि I one plus I two plus I three is equal to क्या है, जीरो। ये बनाने का हमारा तरीका है। अब सीख जब गए हो तो मैं क्या कर रहा हूं, देखो जरा, ये आई टू यहां से मिटाया, ये I three यहां से मिटाया, ये I one यहां से मिटाया। सब कुछ समझ में आया बढ़िया से। ये देखिए बच्चों, जब भी हम point potential method लगा रहे होंगे, तीन तार मिल करके एक जंक्शन बनाए, एक का हम मानेंगे हाई पोटेंशियल, एक का मानेंगे हम लो पोटेंशियल, ठीक है। ऐसे सर्किट में आप देखोगे कि इस रास्ते में रजिस्टर है और बैटरी है, इस रास्ते में रजिस्टर है और बैटरी है, इस रास्ते में अकेला एक बैटरी है, इसमें रजिस्टर है ही नहीं। तो ये सवाल जो है ना बच्चों आसान हो जाता है। कैसा हो जाता है ये आसान। मैं इसका ठीक जस्ट जो है दूसरा वाला सवाल दिखाता हूं ताकि अपना आइडेंटिफाई कर सको। फिर current flowing through each resistor, देखना गौर करके कि यहां पर भी तीन तार मिल रहा है, it is a junction, यहां भी तीन तार मिल रहा है, it is a junction. तो एक का पोटेंशियल हम मान लेते हैं कि जीरो वोल्ट और एक का मान लेते हैं potential let it be x, जो कि क्या हो जाता है हाई, ठीक है। देखना सिंस इस रास्ते में भी रजिस्टर बैटरी है, इसमें भी रजिस्टर है, उसमें भी रजिस्टर है, तो जिस जिस रास्ते में रजिस्टर रहे उधर तो करंट मानो कि I one I two I three flow कर रहा है। जिस रास्ते में अगर रजिस्टर ना हो, अकेला बैटरी हो, उधर करंट हमें मानने की जरूरत नहीं है बच्चों, वो बाद में हम उसको सॉल्व करते हैं, ठीक। कहना क्या चाह रहा हूं बताता हूं। सिंस हाई लो, इधर रजिस्टर है, मान लो कि इधर करंट फ्लो कर रहा है किधर I one, इधर इधर फ्लो कर रहा है मान लो आई टू, इधर फ्लो कर रहा है कितना I three flow कर रहा है। अच्छा यहां क्या है भाई, बोले कि इधर रजिस्टर है तो मान लो इधर फ्लो कर रहा है I one, इधर भी देखो रजिस्टर है तो मान लेते इधर फ्लो कर रहा है आई टू, इधर सर इधर क्या, तो इधर सिंस रजिस्टर नहीं तो इधर मानने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि डायरेक्टली जो है ना बिना कुछ माने हुए एक्स का वैल्यू मेरा निकल जाएगा अगर अकेला बैटरी हो तो। ये लाइन दिमाग में अच्छा से बैठाइए बच्चों कि किसी भी ब्रांच में, किसी भी ब्रांच में अगर अकेला बैटरी हो तो बहुत आसानी से एक्स मेरा निकल जाता है। कैसे? केवीएल के रास्ते से। देखो ये है जीरो वोल्ट, जब तक तार सेम होता है तब तक पोटेंशियल सेम, यानी zero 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 यहां भी कैसा हो जाएगा जीरो वोल्ट। देखो क्या है, हम जा रहे हैं ऊपर, क्या जा रहा है, क्योंकि हमें एक्स चाहिए ना। देखिएगा खाली बैटरी है, बड़ी आसान, जीरो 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 जीरो, लेकिन इधर अगर हम जाएंगे तो छोटा आदमी से बड़ा आदमी हो जाएंगे, तो भैया यहाँ का पोटेंशियल क्या हो जाएगा, प्लस सिक्स वोल्ट। जीरो से क्या हो गया, प्लस सिक्स। और फिर जब तक तार सेम है तब तक पोटेंशियल सेम, यानी कि six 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 six, hence यहाँ पर निकल गया एक्स बराबर कितना, प्लस सिक्स वोल्ट। देखिए कैसे निकला, क्योंकि जब बैटरी अकेला कनेक्टेड होता है किसी भी रास्ते में तो सिर्फ हमारा डायरेक्शन से मतलब होता है। हमने मान लिया जीरो, उसको माना एक्स, वो कितना है, ये बैटरी हमें बतला रहा है कि जीरो से हाई हो जाएगा तो वो प्लस सिक्स हो गया, एक्स निकल गया बहुत आसानी से। लेकिन यही चीज़ हम इसमें नहीं कर पाएंगे। देखो इसमें क्या है, ये जीरो है तो हम जा रहे हैं जीरो प्लस सिक्स यहाँ होता, लेकिन भाई रजिस्टर है तो यहाँ पर भी कुछ ना कुछ पोटेंशियल का ड्रॉप होगा, तो मामला गड़बड़ है। उसके लिए करंट चाहिए, करंट अभी नहीं पता है इसलिए हम नहीं लिख सकते एक्स का। फिर यहाँ भी रजिस्टर आ गया, यहाँ भी रजिस्टर आ गया, तो we can not calculate X directly, ठीक, इसीलिए मैंने ऐसा कहा। अब देखो क्या करते हैं बच्चों, करंट क्या होता है, करंट होता है पोटेंशियल डिफरेंस डिवाइडेड बाय क्या होता है, रजिस्टर, we by are. ये क्या है भाई, यह पोटेंशियल का difference divided by resistor, delta V. Current flows from किधर, फ्लोज फ्रॉम किधर फ्लो करता है, सोचो जरा, high potential to low potential, flows from क्या बोलेंगे, high potential to low potential. मैं ना इसको थोड़ा सा अलग जगह पे लिखता हूं, देखो एक चीज, how to write current, how to write current. बच्चों देखना, करंट जो है मैं कह रहा था कि पोटेंशियल V बटे आर होता है, यानी कि डेल्टा V बटे आर होता है। तो भैया current flows from high potential to low potential, तो इसको हम लोग कैसे लिखेंगे पता है, हाई पोटेंशियल माइनस क्या हो जाएगा, लो पोटेंशियल। हाई से लो के तरफ क्या है, करंट फ्लो करता है। जैसे मान लो कि कोई रजिस्टर अगर हमारे पास रहता, मान लो कि है आर, ठीक है, यहाँ कितना वोल्ट है, यह है टेन वोल्ट, और यहाँ पर मान लो कितना है टू वोल्ट। तो हमें देखो कैसे करंट लिखोगे, पता है कि ये हाई है ये लो है तो करंट फ्लो करेगा इधर, तो करंट लिखने का तरीका देखो कैसे होगा, हाई पोटेंशियल माइनस लो कर दो divided by resistance, V equal to I R, यही तो होता है। तो लिखेंगे कैसे, टेन माइनस टू और डिवाइडेड बाई हो जाएगा आर, ये लिखने का तरीका। लेकिन सिंस अब हम लोग केवीएल सीख चुके हैं तो देखो एक चीज और बताता हूँ। मान लो ये टेन वोल्ट है, रजिस्टर है कोई, ठीक है, एक लेकिन बैटरी कनेक्टेड है इसे, यह है पाँच वोल्ट का, और ऐसे चलते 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 यह है टू वोल्ट, यह एक रेजिस्टेंस कितना आर, जब रास्ते में रजिस्टर और बैटरी दोनों कनेक्टेड हो तो how will you write current. तो बोले भाई करंट कैसे लिखेंगे, लेट हाई से लो के तरफ बच्चों करंट फ्लो कर रहा है, हाई से लो के तरफ, तो करंट लिखोगे कैसे, तरीका देखिएगा। करंट बराबर होता है हाई माइनस लो, यानी कि टेन माइनस टू तो लिखने हैं, लेकिन क्या हुआ ना, आप जब पोटेंशियल का डिफरेंस जब लिख रहे हो तो भैया लिखने के चक्कर में क्या हुआ, टेन चलते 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 एक बैटरी भी आ गया। तो अगर हमारे चलते हुए चलते हुए टेन चलते चलते छोटा आदमी से बड़ा आदमी हो जाएगा तो इसका पोटेंशियल लिखना पड़ेगा ना रास्ते में। तो टेन माइनस टू तो ठीक था, लेकिन ये भी हमको लिखना पड़ जाएगा छोटा से बड़ा, क्योंकि हम पहुंच रहे हैं कहाँ तक, टू वोल्ट तक। तो कैसे लिखोगे, तो टेन चलते चलते छोटा से बड़ा तो प्लस फाइव हो गए, और फिर क्या है टू, तो माइनस कर देंगे टू डिवाइडेड बाई क्या है, इस रास्ते में कितना रजिस्टर है, एक रजिस्टर है, तो ये हो गया। तो देखो ten minus two, ten minus two current flow कर रहा है हाई से लो के तरफ, हाई से लो के तरफ, लेकिन बीच में कर को बैटरी वैटरी आ गया, चाहे इधर से उधर हो जाता, चाहे पॉजिटिव नेगेटिव इधर होता, तो हम ना पोटेंशियल ड्रॉप जो भी बीच रास्ते में आते जाए उसको लिखते जाते हैं, ताकि पता चलता है कितना पोटेंशियल डिफरेंस है divided by resistance, that is the current flowing through that branch. ये लिखने का तरीका हो गया। अब करंट सिर्फ लिखना है, लो भैया बहुत आसानी से लिख दो, दन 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 दन। सिंस एक्स पता चल गया बच्चों कितना है सिक्स वोल्ट, I one कैसे लिखोगे, तो देखो this is high this is low, low voltage कितना है यहाँ पर जीरो, तो यानी सटीक हमको कैसे लिखना था, मान लेते हैं ये एक्स जो है अभी एक्स है, तो x minus zero high minus low की तरफ करंट फ्लो करेगा, वो करंट कितना I one, लेकिन बीच रास्ते में बैटरी आ जाए तो बता चुके कैसे लिखना है, तो देखो कैसे लिखोगे, I one बराबर डायरेक्ट चल रहे हैं एक्स हाई, चलते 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 छोटा से बड़ा हो गया तो प्लस एट आ गए, ये लो कितना है जीरो, तो ये हो गया हाई माइनस लो, बीच में कुछ आए तो उसको लिख दो भैया, ये हो गया हमारा चलना ऐसे ऐसे, ठीक है। तो इतना और डिवाइडेड बाय रेजिस्टेंस कितना है ट्वेंटी एट, तो ये हो गया करंट, कुछ हुआ नहीं, बस हो गया आंसर। एक्स बराबर है कितना सिक्स वोल्ट, तो six plus eight minus zero divided by कितना ट्वेंटी एट, आठ छः चौदह बटे ट्वेंटी एट, आंसर कितना है हाफ एम्पियर, चौदह दूना अट्ठाईस। उसी तरह से बच्चों देखो आई टू कैसे निकालोगे इस रास्ते से, हाई माइनस लो, एक्स चलते जाइए, एक्स छोटा से बड़ा प्लस ट्वेल्व, तो ये हो जाएगा एक्स प्लस ट्वेल्व, लास्ट में लो कितना है जीरो, डिवाइडेड बाई रेजिस्टेंस कितना है फिफ्टी फोर, एक्स है छः प्लस बारह डिवाइडेड बाई फिफ्टी फोर, बारह छः अट्ठारह बटे फिफ्टी फोर, अठारह तीन चौवन, आंसर आ गया कितना वन बटे थ्री एम्पियर।
देखिए सेम आंसर आया है वन बटे टू और वन बटे थ्री, इसका और इसका। अब देखो क्या है, सिंस सारे ब्रांचेस में हमें करंट की जरूरत पड़ती है तो I one मेरा निकल गया कितना, वन बटे टू, तो ये वन बटे टू एम्पियर है और आई टू कितना आया मेरा आंसर वन बटे थ्री एम्पियर। इस जगह पर देखो के सी एल लगाएंगे तो हमें पता है कि ये प्लस ही आंसर आया, मतलब ये करंट इधर ही फ्लो करेगा, सही में प्लस ही आंसर आया, प्लस ही आंसर आया, प्लस ही आंसर आया, यानी कि ये भी करंट इधर ही फ्लो करेगा सच में। तो summation of all the current at a junction is equal to zero बच्चों, तो जितना इनकमिंग वही आउटगोइंग होगा। इसका मतलब कि लेट हम लोग क्या मान सकते हैं कि इधर से लेट करंट कितना फ्लो कर रहा होगा, कुछ I three flow कर रहा है तो I one इधर चल गया, कुछ आई टू उधर चल गया, है ना। तो इस ब्रांच में करंट कैसे निकलेगा, समेशन ऑफ करंट यहां निकाल करके, तो आंसर क्या आ जाएगा, I three equal to I one plus I two, I three equal to I one plus कितना है आई टू, I one है वन बटे टू, I three है वन बटे थ्री, आंसर आ जाएगा छः, दो तिया छः, तीन दूनी छः, आंसर पाँच बटे सिक्स एम्पियर, जो कि सेम है जो उस क्वेश्चन में मैंने दिखाया था पीछे वाला में। अब समझाने में तो मेरे को बहुत समय लगा, लग रहा होगा सर बड़ी कॉम्प्लेक्स है, कुछ कॉम्प्लेक्स नहीं है, कुछ कॉम्प्लेक्स नहीं। दूसरा वाला सवाल जो है उसको करके देखो दिखाता हूँ, ठीक है। ऐसे कहाँ गया <laughs> ये वाला नहीं, ये हाँ क्या है भाई, आ, जैसे तीन तार मिला, तीन तार मिला, एक को जीरो माने, एक को एक्स माने हाई, अकेला रास्ता में कोई बैटरी कनेक्टेड है, सिर्फ बैटरी, सिर्फ बैटरी, सिर्फ बैटरी, सिर्फ बैटरी नहीं है, यानी थोड़ा सा मुश्किल है, नहीं तो बहुत आसानी से हो जाता, ठीक है। तो हम करें क्या, इस पॉइंट पर बच्चों हम लोग लगा देते हैं क्या, के सी एल पॉइंट पी पर, जो भी हाई होगा ना, I one, I two, I three हमने मान लिया, ठीक है। तो बोले देखो क्या, at point P, at point P, at point P apply K K C L. और के सी एल क्या कहता है, जो आ रहा है उसको प्लस प्लस लेते जाओ, जो जा रहा है सो माइनस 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 लेते जाओ। हम मानते क्या है, सब वहां से जा ही रहा है, जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, हाई से लो की तरफ, तो सब जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, आउट गोइंग ही है, माइनस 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 होगा। तो कैसे लिखेंगे, minus I one minus I two minus I three, summation of all the current at a junction is zero. सब माइनस है भैया, सब उधर चल जाएगा, तो हम लोग सबको क्या लिख सकते हैं बच्चों, प्लस में लिख सकते हैं। तो ये हो गया इतना। अब करंट कैसे लिखा जाता है, हाई माइनस लो, वो सिखा चुके हैं। यह है एक्स, यह जीरो, यानी होगा तो एक्स माइनस जीरो ही, लेकिन बीच में बैटरी आया तो आप उसको सिर्फ लिख देना, लिख दो बच्चों, लिख दो कितना आसानी से। देखो I one, I one कैसे लिखोगे, हाई एक्स बड़ा से छोटा हो गया, तो देखो कैसे लिखोगे, एक्स बड़ा से छोटा मतलब क्या, माइनस सिक्स, और जा रहे हैं कहाँ तक, लो तक, तो माइनस जीरो तो करेंगे ही, यानी करंट कैसे फ्लो करता है, high minus low divided by resistance कितना है, थ्री ओम, हो गया कहानी खत्म। प्लस आई टू कैसे लिखोगे, I two high minus low, बीच में कोई बैटरी है क्या, नहीं, तो सीधे हो जाएगा x minus zero, high voltage minus इतना डिवाइडेड बाई कितना है, टू ओम, प्लस यहाँ देखो हाई, तो ये हो गया एक्स, <laughs> ये ऐसे करो हाई <laughs> बोलिए what is your name, hi, बड़ा आदमी से छोटा आदमी हो गया भैया, माइनस बारह, ये लो डिवाइडेड बाई रेजिस्टेंस कितना है पाँच, समेशन ऑफ ऑल ये हो गया जीरो। सर कर क्या रहे हो आप? मैं एक्स निकाल रहा हूँ सबसे पहले, एक बार हाई ये जो एक्स हम मानते हैं पॉइंट का पोटेंशियल, एक बार वो निकल गया तो बस अब I one I two I three निकल जाएगा। यहाँ से देखो एक्स बटे थ्री माइनस छः बटे तीन प्लस ये एक्स बटे टू उधर हो जाएगा, देखो कितना बच्चों एक्स बटे फाइव, एक्स बटे फाइव माइनस बारह बटे पाँच इक्वल टू जीरो। भैया यहाँ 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 से एक्स ले लेते हैं हम कॉमन, आंसर आ जाएगा वन बटे थ्री, वन बटे टू, वन बटे फाइव, ठीक है, और ये दोनों जो है चला जाएगा किधर, उधर, तो छः बटे तीन, छः बटे तीन प्लस बारह बटे पाँच, बच्चों तीन दूनी छः यानी कि दो प्लस बारह बटे पाँच, तब पाँच दूनी कितना आ रहा दस, तो दस और बारह हो जाएगा बाईस और डिवाइडेड बाई कितना आ जाएगा पाँच। ये देखिएगा एलसीएम पाँच दूनी दस तीन तीस, ठीक है, तो तीन दहे तीस तो टेन, दो पंद्रह पाँच छः तीस तो छः इक्वल टू उधर आ रहा है बाईस बटे पाँच। हम एक्स निकाल रहे हैं अभी, हाँ, तो एक्स कितना आ जाएगा पंद्रह दस पच्चीस और छः कितना इकतीस बटे तीस इक्वल टू आ रहा है कितना बाईस बटे पाँच। हेंस एक्स बराबर आ जाएगा बाईस गुना तीस डिवाइडेड बाई पाँच गुना कितना है इकतीस। थोड़ा सा गंदा आ रहा है नहीं, सही तो कैलकुलेशन कर रहे हैं हम लोग। चलिए देखते हैं, पाँच छः तीस तो यार छः दूनी बारह के दो, छः दूनी बारह एक तेरह, तो एक सौ बत्तीस बटे कितना है भैया इकतीस, क्या है वोल्ट, एक सौ बत्तीस बटे इकतीस वोल्ट आया है। एक्स का वैल्यू निकल गया। अब सोचो कि जैसे ही एक्स का निकल गया एक सौ बत्तीस बटे इकतीस है बच्चों, देख लो तो I one का वैल्यू क्या है ये, आई टू का क्या है ये, और I three क्या है ये, यानी कि सारे करंट का वैल्यू सारे ब्रांचेस में क्या हो गया मेरा निकल गया। कितना आया था एक सौ बत्तीस बटे इकतीस ना, तो देखो जरा यहां पर सॉल्व करता हूं, एक सौ बत्तीस बट्टे कितना है इकतीस वोल्ट है ना। I one देखिएगा क्या है, तो बोलेंगे I one जो है वो है एक्स माइनस सिक्स बटे थ्री, देखिए जरा एक्स माइनस सिक्स बटे थ्री, तो क्या बोलेंगे भैया एक बटे तीन तो ठीक है, एक्स है मेरा एक सौ बत्तीस, नीचे लिखते जाता हूं तो ये वन बटे थ्री बाहर ले लेते हैं, एक्स कितना है एक सौ बत्तीस बटे इकतीस माइनस कितना है छः, लिखते जाइए कोई दिक्कत नहीं, कैलकुलेशन ही तो है। तो कितना हो जाए भाई एक सौ बत्तीस माइनस मल्टीप्लाई करें इसको तो छः का छः, छः तीन अठारह, भागा कितना है भैया इकतीस, भागा कितना है इकतीस, तो ये कितना हो जाएगा वन बटे थ्री, देखो जरा है ना, आ, ये बड़ा है बच्चों तो यानी कि माइनस हो जाएगा, छः में से दो गया तो ये हो जाएगा चार, आठ में से तीन गया तो ये हो जाएगा पाँच, डिवाइडेड बाई कितना थर्टी वन। देखो नेगेटिव आ रहा है ना करंट का वैल्यू, तो ये तीन, ये हो जाएगा कितना अठारह, अठारह तीन चौवन, यानी कि माइनस एटीन बटे कितना है थर्टी वन एम्पियर। तो ये हो गया I one, यानी कि जो डायरेक्शन आपने I one माना है उसके ठीक अपोजिट डायरेक्शन में ये रियलिटी में फ्लो करेगा। I one निकल गया, चलो देखते हैं आई टू क्या है, एक्स बटे टू, आई टू है एक्स बटे टू, सारे पहले वैल्यूज निकाल लेते हैं ना। तो ये है एक्स बटे टू, तो वन बटे टू टाइम्स एक्स, एक्स कितना है एक सौ बत्तीस बटे एक सौ बत्तीस बटे इकतीस, ठीक है। तो दो छक बारह, दो छक बारह, यानी कि sixty six divided by thirty one. तो ये पॉजिटिव आ रहा है, यानी कि जिधर माने हैं उधर ही आई टू फ्लो करेगा उस ब्रांच में। चलो I three का वैल्यू देखिए जरा, I three का वैल्यू कितना था ये देखिए, यहीं से सब पता चला था, एक बार लिखा गया ना I three का, ये एक्स माइनस ट्वेल्व बटे फाइव, एक्स माइनस ट्वेल्व बटे फाइव, एक्स माइनस ट्वेल्व बटे फाइव, तो ये हो जाएगा वन बटे फाइव टाइम्स एक्स है एक सौ बत्तीस डिवाइडेड बाई इकतीस, सही है। अब माइनस कितना हो जाएगा बारह, तो एक बटे पाँच एक सौ बत्तीस माइनस बारह का बारह, बारह के दो हाथ बचा एक, बारह तीन छत्तीस से कितना हो जाएगा सैंतीस, और डिवाइडेड बाई कितना है इकतीस, ठीक है। फिर इसमें जो है ये वाला बड़ा है यानी कि नेगेटिव आंसर आएगा, तो एक बटे पाँच माइनस कुछ आएगा, ठीक है। ये तो दो में से दो गया कितना ज़ीरो, सात में से तीन चला जाएगा चार हो जाएगा, तीन में से एक चला जाएगा दो, इतना डिवाइडेड बाई कितना है बच्चों इकतीस, तो ये जाएगा पाँच से कट जाएगा, पाँच चौक बीस, पाँच अट्ठी चालीस, यानी कि ये भी देखो कितना आया है नेगेटिव आंसर आया है, कौन I three. तो I one और I three क्या है नेगेटिव, और आई टू है पॉजिटिव। माइनस अड़तालीस बटे इकतीस कितना है, माइनस अड़तालीस बटे इकतीस, माइनस अड़तालीस बटे इकतीस। सारा जो है ना पहले वैल्यूज लिखूं, I three है माइनस अड़तालीस बटे इकतीस, ठीक है, आई टू था प्लस में छियासठ बटे इकतीस, और I one जो है नेगेटिव आंसर आया है कितना माइनस अट्ठारह था क्या, माइनस अट्ठारह बटे इकतीस, माइनस अठारह बटे इकतीस। अब देखो इसमें क्या है पॉजिटिव नेगेटिव सब आया है, तो जरा सा एनालिसिस करें कि भाई रियलिटी में जो करंट है ना सर्किट में फ्लो किधर किधर करेगा। सिर्फ आई टू का डायरेक्शन जो बच्चों वो सही है, सिर्फ आई टू का डायरेक्शन क्या है सही है, सच में इधर फ्लो करेगा। आ, किधर गया किधर गया I one, I one है माइनस, यानी कि I one reality में किधर फ्लो करने जा रहा है, देख रहे हो बैटरी ये है तो रियल डायरेक्शन I one का इधर होगा, ये सही डायरेक्शन है, ठीक है, जस्ट अपोजिट टू द। और I three minus इतना है, तो I three हमने माना था इधर, भैया रियलिटी में फ्लो करेगा इधर, तो रियलिटी में इधर फ्लो करेगा I three. तो समझ में आ गया बढ़िया से, और पता भी चला, देख लो बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल, तो करंट इधर फ्लो किया, ये करंट इधर फ्लो किया और ये गया आई टू। यानी कि सच्चाई में अगर सर्किट डायग्राम का थोड़ा सा ढांचा अगर तैयार किया जाए बच्चों इस पॉइंट का, तो इस पॉइंट पर जो है ना, पॉइंट पी पर एक ऐसे रास्ता, एक ऐसे है और एक ऐसे है। I three सच में इधर आएगा तो I three इधर आएगा, ठीक है। आई टू सच में इधर जाएगा तो आई टू सच में इधर जाएगा, और I one किधर है, सच में इधर, तो सच में इधर, ठीक है। तो यानी कि इस जगह पर इनकमिंग करंट कौन है, I one और I three, outgoing ये है, यानी कि I one plus I three जो है वो आई टू के बराबर होना चाहिए, ठीक है। I one plus I three, I one का मैग्नीट्यूड कितना है अठारह बटे इकतीस और I three का मैग्नीट्यूड कितना है अड़तालीस बटे इकतीस, क्योंकि डायरेक्शन जब हम पलट दिए, माइनस साइन क्या बतलाता है, सिर्फ डायरेक्शन उल्टा है। तो अब हमने डायरेक्शन पलट दिया, सही सही सही, तो ये दोनों का वैल्यू चेक करके देखो उसके बराबर है हाँ या ना। I one और I three अट्ठारह और अड़तालीस, बच्चों देखना अट्ठारह और कितना है अड़तालीस बटे इकतीस, देखिएगा जरा क्या है, आठ आठ सोलह, चार एक पाँच एक छः, देखो इतना, विच इज इक्वल टू क्या है आई टू, सही है ना, यानी कि ठीक ठाक है छियासठ बटे इकतीस। तो देखो इससे पता चलता है कि पूरा सवाल को बनाने का तरीका क्या होता है, और फिर आ गया कुछ आंसर प्लस माइनस, तो भाई हम लोग वेरीफाई भी कैसे कर सकते हैं, ठीक है। अब देखो जैसे पॉइंट पोटेंशियल सब सीखे हो, प्रैक्टिस तो करना पड़ेगा बच्चों, क्योंकि नया नया चीज़ है, प्रैक्टिस करोगे बड़ी फास्ट सब चीज़ लिखोगे। आपके लिए एक होमवर्क देता हूँ, ठीक है। देखो क्या, बिल्कुल पॉइंट पोटेंशियल जैसा ही है, पॉइंट पोटेंशियल ही लगा करके बनाना है। जैसा क्या देखो तीन तार मिल रहा है, तीन तार मिल रहा है, एक्सटेंशन है, तीन तार यहाँ भी मिल रहा है, तीन तार यहाँ भी मिल रहा है। <laughs> अभी तक दो लूप में करते, एक लूप मैंने और बढ़ा दिया। आपको बताना है कि find current flowing in three ohm resistor में कितना करंट फ्लो करेगा, ठीक है। होमवर्क दे रहा हूं बच्चों, आप सबसे पहले एक तो सॉल्व करना, सॉल्व करके जो है कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि कितना आंसर आ रहा है, है ना, कितना करंट। और इसका जो है ये क्वेश्चन मैं डीपीपी में भी डाल दूंगा, तो उसके वीडियो सॉल्यूशन में आप इसका आंसर देख लेना, ठीक है। लिख लीजिए बढ़िया से। तो उम्मीद है कि बहुत अच्छे से जो है केवीएल और ये point potential method समझ में आया होगा। पहले तो जो क्वेश्चन मैंने कराया है इसी क्वेश्चन को कम से कम दो बार तीन बार जो है ना रफ कॉपी में प्रैक्टिस करो। एक बार जैसे समझा रहे हैं वो फर्स्ट टाइम हो गया, उसके बाद फिर एक बार अपने सॉल्व करो, फिर एक बार अपने सॉल्व करो, देखो कि यार कैसे क्या एक डेढ़ से दो मिनट के अंदर हम बना पा रहे हैं क्या। जो लेंदी हो तो उस तो टाइम लगेगा, ठीक है, लेकिन ये सब जो सवाल है क्या डेढ़ से दो मिनट में बना पा रहे हैं। फिर देखो जो है ना एक्स्ट्रा क्वेश्चंस और प्रैक्टिस करना, तब जाकर के ज़बरदस्त कॉन्फिडेंस आएगा। <laughs> ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में बच्चों, अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।